नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबों का गाइज आज के सेशन में कंपटीशन कम्युनिटी पर स्वागत करता हूं। आज गाइज हम लोग जो सीरीज शुरू किए हैं, क्वेश्चन आंसर जो शुरू शुरू किए हैं, उसमें हम लोग आज तीसरा वीडियो के साथ मिल रहे हैं, ठीक है। इससे पहले हम number system पे दो वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, डिविजिबिलिटी और यूनिट पे। अगर जो बच्चा नहीं देखा गाइज वो वीडियो आप जाकर के देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। क्लियर है क्या? आप चाहे cg vyapam की तैयारी कर रहे हैं, सीजी PSC की तैयारी कर रहे हैं, या किसी अदर स्टेट की तैयारी तैयारी कर रहे हैं, व्यापम या कोई PSC वगैरह की, या फिर railway का group d ntpc की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या SSC की कर रहे हैं, या कोई बच्चा बैंक का पेपर देने जा रहा है, मुझे लगता है ये सब सारी वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा, क्योंकि यहाँ पर गाइज है ना कोई एक एग्जाम कवर नहीं किया गया है, तमाम एग्जाम से आए हुए सवालों को यहाँ पे हम प्लग इन कर दिया हूँ इसमें, ठीक है। तो याद रखिएगा कि आपको बिल्कुल जीरो से लेवल जीरो से लेकर के हाई लेवल तक की हम बात करेंगे। स्टार्टिंग के 20 मिनट में सेशन में काफी ईजी लेवल के सवाल रखे हैं जो भी स्टेट लेवल में आते हैं, बट सेशन के अंतिम जब जाओगे, लास्ट में पहुंचोगे, तो आपको मेंस लेवल के भी सवाल, cgl के मेंस तक के सवाल को मैं कवर कर लिया हूं। तो अगर काफी हेल्पफुल होगा। अगर मान लो सीटी अगर आ भी जाता आपके लिए तो आपको ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि सीटी इसी कॉन्सेप्ट पे एग्जाम लेगी, वो वो आपको एक कॉमन एग्जाम लेगी जहां पे सारे बच्चे बैठेंगे वहां पे। तो मुझे लगता है वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा जो आने वाले है ना नवंबर दिसंबर में जो सीटी का एग्जाम को फेस करेगा, ठीक है। तो काफी हेल्पफुल होने वाला है। चलिए बात करते हैं remainder theorem पे, ठीक है। चलिए, remainder theorem है क्या? शेषफल, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? शेषफल प्रमेय। क्या बोलते हैं हम लोग इसको? शेषफल प्रमेय, ठीक है भाई, शेषफल प्रमेय। तो भाई शेषफल कब प्राप्त होता है? कभी आपको अगर शेषफल की बात करते हैं प्राप्त कब होती है, एक बार इसको बहुत डिटेल में समझाते हैं आपको। आइए पहले एक यहाँ पे नंबर उठा रहा हूं मैं, आइए बात करते हैं। हमने बोला यार चलो 45 को एक बार हम 7 से भाग देते हैं, ठीक है। तो भाग देने का क्या मतलब होता है? हम बोले भाग देने का ये मतलब होता है कि 7 से अगर आप 45 को भाग देते हो, इसका मीनिंग समझिएगा कि टोटल आपके पास 45 लोग हैं और 7 से भाग दे रहे हैं, मतलब हम 7-7 लोगों का ग्रुप बना रहे हैं। क्लियर है क्या? कितने लोगों का ग्रुप बना रहे हैं हम? 7-7 लोगों का। तो कितने ग्रुप बनेंगे? सात छह बयालीस, अरे रिमाइंडर कितना बच गया हमारे पास? कितना? 3। मतलब सर हमारे पास जो ग्रुप बना टोटल कितने ग्रुप बने हमारे पास? 6 ग्रुप बन गए। 7-7 लोगों का 6 ग्रुप बने, और ग्रुप बनने बाद 3 लोग जो हमारे पास है वो बच गए। अभी भी 3 लोग हमारे पास बच गए, तो जिसको हम लोग बचने वाले टर्म को क्या बोलते हैं हम लोग? रिमाइंडर बन, क्या बोलते हैं हम लोग इसको? शेषफल बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों हम लोग? शेषफल यानी रिमाइंडर। मेरा एक सवाल आपसे होगा कि गाइस अगर मान लो कि हम सातवां ग्रुप बनाना चाहेंगे तो आप क्या बोलोगे, इस पर क्या कमेंट करना चाहोगे? आप ये बोलोगे सर जो सातवां ग्रुप बनेगा ना उसके लिए अभी आपके पास कितने ही लोग हैं, यानी कि यार ग्रुप बन रहा है सात सात लोगों का, मतलब सर ये 4 लोग का क्या हो रहा है हमारे पास, 4 लोग का कमी हो रहा है। अगला ग्रुप बनाने के लिए क्या हो रहा है हमारा, 7 लोगों का, मतलब 7 लोग का बनेगा, 4 लोग का कमी हो रहा है, इसलिए उसको माइनस चार से दिखा दिए। याद रखिए गाइस कि कोई भी नंबर को अगर आप डिवाइड करते हो वहां पे पॉजिटिव रिमाइंडर भी होती है और नेगेटिव होती है, जिसपे हालांकि नेगेटिव पे हम लोग कभी चर्चा नहीं किए थे, लेकिन आज करना पड़ेगा। अगर आपको remainder theorem में नेगेटिव रिमाइंडर की कॉन्सेप्ट नहीं आती तो मुझे लगता है सवालों को इजी वे में नहीं बना सकते, याद रखिएगा, ठीक है। तो सर ये क्या होगा, इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, ऋणात्मक शेषफल नेगेटिव रिमाइंडर, क्लियर है क्या? इसको बोलते हैं हम लोग नेगेटिव रिमाइंडर। शेषफल तो है ही, लेकिन नेगेटिव में है। तो उम्मीद करता है कि यहाँ से एक बात समझ आएगा कब किसको हम लोग नेगेटिव बोलते हैं, कभी हमको पॉजिटिव रिमाइंडर क्या होती है समझ में आएगा। एक और छोटी सी बात समझा देता हूँ कि कोई अगर सवाल अगर आप सॉल्व करते हो तो याद रखिए नेगेटिव रिमाइंडर आपको पेपर में दिखेगा नहीं। और अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, अगर आपकी रिमाइंडर नेगेटिव आ गए, घबराइएगा मत, नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना बहुत ही आसान होता है। आइए मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ। चलिए, क्या कि माइनस चार अगर रिमाइंडर आ गया, याद रखिए नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना सबसे आसान तरीका यह है कि आप जिस नंबर से भाग दे रहे हो ना उसी को उसमें जोड़ दो, ठीक है। तो सर यहाँ सात से भाग दे रहे हैं, बोले सात को जोड़ दो, तो सात को जोड़ दोगे माइनस चार प्लस सात बराबर क्या होगा, प्लस का कितना होगा गाइस थ्री। तो ये आपका क्या हो गया, पॉजिटिव रिमाइंडर के बराबर आपको मिल गया, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट कैसे करते हैं, ये बात आपने सीख गया होगा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, एक दो बातें और सीखिए, ठीक है। ठीक, सिखा रहा क्या रहा है, ये सिखाना चाह रहा है आपको। कुछ अलग अलग टर्म है, थोड़ा देखिएगा। ये टर्म दिख रहा है आप लोग को, ये जिस टर्म से भाग देते हैं उसको क्या बोलते हैं हम लोग, डिवाइजर। क्या बोलते हैं हम लोग, डिवाइजर। हिंदी में क्या बोलते हैं उसको, भाजक। क्या बोलते हैं गाइस, भाजक। समझिएगा, सारा टर्मोलॉजी को समझना बहुत जरूरी है। जिसको भाग देते हैं उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, डिविडेंड। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं गाइस, भाज्य। क्या बोलते हैं हम लोग इसको, भाज्य, ठीक है। सर ये छह जो था ये क्या था, हम बोले क्वोशेंट, क्वोशेंट गाइस। सर इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, हम बोले भागफल बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्त, भागफल, ठीक है। इसको लिख दे रहा हूं यहाँ पे भागफल, ठीक है। आइए सर इसको शेषफल बोलते थे, है ना, रिमाइंडर को शेषफल। चलिए अब एक बात मुझे बताइएगा, अगर ये 45 टर्म को वापस लाना चाहूंगा तब क्या बोलोगे? आप बोलोगे सर बहुत आसान है। हम बोले क्या, कैसे आसान है? आप बोलोगे ये सात को ना इस छह से मल्टीप्लाई कर देंगे, बयालीस होगा, और ये तीन को वापस से जोड़ देंगे, ठीक है। तो इसी बात को अगर हम चाहें तो यहाँ से एक छोटी सी बात यहाँ पे आपको मैं लिख करके सीधे सवालों की ओर रुख करूंगा, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट के साथ, ठीक है। ये होगा कि याद रखिएगा जो पैंतालीस था वो क्या था, आप बोलोगे सर वो डिविडेंड था। क्या था, डिविडेंड मतलब वो भाज्य, डिविडेंड। तो याद रखिए कभी भी अगर आपको डिविडेंड चाहिए ना, डिविडेंड चाहिए तो क्या करोगे आप, आप डिवाइजर जिससे भाग दे रहे थे गुने क्या करोगे, क्वोशेंट, और यहां पर आपको जोड़ना होगा क्या, रिमाइंडर। क्लियर है क्या, रिमाइंडर को आप जोड़ दीजिएगा। तो ये छोटी सी कॉन्सेप्ट आप कई बार देखें, एक बार मैं इसको फिर से रिवीजन में ले आऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। हिंदी में चाहो तो लिख देता हूँ, हिंदी में इसको मैं यहाँ पे लिख देते हैं, क्या लिख देते हैं, देखिए यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं आप लोग, भाज्य। भाज्य बराबर जो होता है दोस्त क्या होता है, भाजक गुने भागफल, और प्लस में हम लोग लिखेंगे शेषफल, ठीक है। ये छोटी सी कॉन्सेप्ट है, इस पे काफी लैंग्वेज वाली सवाल भी बनी है, याद रखिएगा। लैंग्वेज वाला सवाल काफी पेपर बन चुका है और लैंग्वेज वाले को हम लोग पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। जितनी तमाम लैंग्वेज वाले सवाल हैं इसको हम लोग किस में डिस्कस करेंगे, हम लोग इसको पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। क्लियर है क्या, हम लोग इसको पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। उम्मीद है यहाँ तक आपको क्लियर रहा होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
ये कॉन्सेप्ट को ध्यान रखिएगा। आइए अब छोटी सी कॉन्सेप्ट में और भी एक डिस्कस करके सीधे सवालों के रूप करेंगे। जनरली आप लोग क्या करते हैं कि remainder theorem में एक ही फॉर्मूले से सारी चीजों को कवर अप कर लेते हैं। मुझे लगता है कि नहीं, कुछ और भी सीखना पड़ेगा। आप ये आगे वीडियो जैसे जैसे बढ़ेगा तैसे लेवल जब बढ़ाएंगे तो आपको कुछ चीजें और सीखनी पड़ेगी, क्योंकि सवाल को कम समय में करेंगे, ये मेरा चैलेंज है, सबसे कम समय में, ठीक है। एक चीज मुझे बताइएगा, एक बात समझाता हूं मैं आपसे कि यार मान लो कि अगर हम ये x प्लस अगर समझिएगा a है, अगर इसको हम x से अगर डिवाइड करते हैं तो आप बोलिएगा कि आप यहाँ पे शेषफल यानी कि रिमाइंडर क्या बात करोगे। आप बोलोगे सर ये बड़ा आसान है, ये x से x तो कट जाएगा, लेकिन यहाँ से बचेगा क्या a, तो हमारा रिमाइंडर यहाँ पे क्या बच गया a। तो आप यहाँ पे बोल सकते हैं रिमाइंडर क्या बच गया हमारा a। आपको मैं डायरेक्ट कॉन्सेप्ट पे ना ले जाके कॉन्सेप्ट कैसे आया उस पर बात करना चाहूंगा, ठीक है। चलिए अगर मैं यहाँ से बोलूँ कि सर ए एक्स प्लस ए का अगर होल स्क्वायर है, ठीक है, अगर इसको अगर ए से डिवाइड करूँ तो क्या होगा, तो हम बोले रुको पहले इसको ए प्लस है ना एक्स प्लस ए का होल स्क्वायर में ब्रेक कर लो एक बार, तो क्या होगा सर यहाँ से ये एक्स स्क्वायर प्लस गाइस ये होगा ए स्क्वायर और प्लस क्या होगा हमारा टू एक्स ए और ये डिवाइड क्या होगा एक्स। तो आप बोलोगे सर देखिएगा कौन को रिमाइंडर जीरो देगा, थोड़ा सा एक बार आपको देखना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, कौन को रिमाइंडर देगा, ये रिमाइंडर जीरो दे देगा क्योंकि यहाँ पे एक एक्स है तो मल्टीपल है तो कट जाएगा, यहाँ पर भी एक्स अवेलेबल है तो ये भी रिमाइंडर क्या देगा जीरो, और फाइनली आपका यहाँ पे बच क्या रहा है यहाँ पे zero plus zero plus a, मतलब सर फाइनली हमारा रिमाइंडर क्या होगा ए स्क्वायर, क्योंकि यही टर्म तो बचा हमारा, और कौन सा बचा बताओ, ए स्क्वायर बच रहा है। एक बार ऑब्जर्व करना, एक टर्म और ले लूंगा ताकि मैं आपको ऑब्जर्व अच्छे से करा सकूं, समझिएगा ध्यान से। अगर हम बात करें यहाँ पे सर ये x प्लस ए का अगर हम होल क्यूब करूं और x से डिवाइड करूं तो क्या होगा, तो आप यहाँ पे बोल दोगे सर देखिए अब यहाँ पे क्या किए थे, नहीं कुछ था तो पावर क्या था वन, तो यहाँ पर पावर वन था, इसका मतलब आपने क्या किया था सीधा सीधा रिमाइंडर ए का पावर वन हो गया था। यहाँ पे x प्लस ए का होल स्क्वायर है तो आप रिमाइंडर सीधे सीधे लिख रहे थे क्या, ए का पावर कितना हो जाएगा बोलो टू, इसका मतलब यहाँ पर आप डायरेक्ट चाहो तो लिख सकते हो क्या ए टू दी पावर क्या थ्री रिमाइंडर बचने वाला, लेकिन कैसे बचेगा एक बार हम आखिरी बार में देख लेते हैं, ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला लगा के क्या होगा guys, a cube plus b cube माने क्या है ए क्यूब, ठीक है, प्लस इसका फॉर्मूला क्या था थ्री ए स्क्वायर, यानी ए के जगह पर क्या एक्स, यानी three x square a plus three x a square. और अगर आप डिवाइड करते हैं एक्स से तो मुझे बताइए कितने ऐसे टर्म है जो रिमाइंडर जीरो देगा। आप बोलो सर जिसमें जिसमें एक्स अवेलेबल है वो रिमाइंडर क्या देगा, जीरो देगा। हम बोले हाँ सही तो बता रहे हैं आप लोग, ठीक है सर ये रिमाइंडर यहां से क्या देगा जीरो, डन। सर ये रिमाइंडर देगा जीरो क्योंकि यहाँ पर एक्स अवेलेबल है, ये टर्म हमारा रिमाइंडर क्या देगा जीरो क्योंकि यहाँ पे एक्स अवेलेबल है, तो तीन टर्म तो रिमाइंडर जीरो दे दिया, zero plus zero plus zero plus a cube, मतलब फाइनली आप बोल सकते हो सर रिमाइंडर हमारा क्या बच गया ए क्यूब। क्लियर है क्या? तो गाइस एक बात मुझे बताइए, यहां पर अगर हम ए रख रहे हैं तो ए का पावर वन, यहां पर अगर ए पावर टू है तो ए का पावर टू, ठीक है। अगर यहां पर हम ए का पावर थ्री रख रहे हैं तो क्या हो जाएगा गाइस, यहां पर क्या हो जाएगा थ्री। अगर यहाँ पे पावर एन ले लेंगे तो अगला कॉन्सेप्ट के साथ हम सवाल की शुरुआत कर दूंगा, ठीक है, समझिएगा।
हमने कहा ठीक है, अगर x power x plus a का पावर अगर n है गाइज, अगर x से डिवाइड करते हैं तो यहाँ से रिमाइंडर क्या बचेगा। आप बोलोगे सर हम समझ गए, यहाँ पे पावर एक था तो a का पावर a था, दो था दो, अगर क्यूब था तो क्यूब, यहाँ पे n है तो सर रिमाइंडर क्या बचेगा, a to the power n हमारा रिमाइंडर बचने वाला है। हम बोले आप बहुत क्लोज हो उस फॉर्मूले का जो कि बुक्स ने जनरली लिख के देता है, बहुत क्लोज हो उसके। अब हम बोलते हैं कि अगर a के जगह पर गाइज अगर हम यहाँ पे वन लेंगे तब क्या होगा, तो आप बोलो सर यहाँ पे a का पावर n हो जाएगा। हम बोले बहुत बढ़िया, तो यही कॉन्सेप्ट अगर आप पढ़ें तो x plus one to the power अगर n होगा और अपन अगर n होगा गाइस, तो यहीं से आप पढ़ते थे सर कि ये रिमाइंडर जो होगा ये ए वन का पावर क्या होगा n, और वन का पावर n का मतलब भाई एक ही होगा, एक का पावर कुछ भी कर लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और ये रिमाइंडर क्या हो जाएगा वन। देख पा रहे कि यही चीज आप लोग फॉर्मूले में पढ़े थे, लेकिन ये चीजें आई कहां से वो बात मैंने आपको उम्मीद करते हैं बहुत सिंपल भाषा में समझा दिया, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुनिएगा, यहाँ पे ध्यान से, अगर यहाँ पे माइनस वन होगा तो लगता है आपका मामला फंस सकता है। जैसे यहीं पर मैं ले लूं क्या, यहां पर ले लूं, चलो x minus one to the power अगर गाइज अगर n अपॉन x है तो अगर मैं बोलूं तो यहां पर रिमाइंडर में आप बोलोगे सर यहां पर प्लस वन था तो प्लस वन ले लिए, ठीक है। माइनस वन है गाइज तो यहाँ पे माइनस वन का पावर क्या कर दूंगा हम लोग n, और जैसे माइनस वन आ गया तो आपका मामला यहाँ पे फंस रही है। क्यों फंस रही है मेरी बात समझिएगा, क्योंकि माइनस वन का पावर एक बार यहाँ पे समझो मामला क्यों फंस रही है, क्योंकि माइनस वन का पावर अगर वन ले लेते हैं तो ये तो माइनस वन आ जाता है, लेकिन माइनस वन का अगर गाइज हम लोग स्क्वायर करेंगे तो क्या देगा प्लस वन। क्लियर है क्या? मतलब अब देखिए पावर ऑड नंबर है तो मैं नेगेटिव मान, अगर पावर इवन है तो ये पॉजिटिव मान दे रही है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसलिए गाइस यहाँ पे आपको दो कॉन्सेप्ट लेके चलना पड़ेगा कि अगर n समझिए, अगर n guys अगर क्या है बोलो ऑड है तो याद रखिएगा यहाँ पे जो रिमाइंडर होगा वो माइनस होगा, माइनस वन होगा, ठीक है। और यहाँ पे समझिएगा अगर ये हमारा n, ये n अगर हमारा गाइज इवन हो गया, इवन हो गया मतलब r हमारा क्या देगा प्लस वन देगा। तो गाइज ये मुझे एक बताइए कि यहाँ पर नेगेटिव जो आ गया ये तो चलेगा नहीं, नेगेटिव के हम क्या बोले थे, नेगेटिव को पॉजिटिव में कैसे कन्वर्ट करोगे सर, जिससे भाग देते थे उसको क्या करेंगे ऐड कर देंगे। तो यहां से आप चाहे तो एक लाइन यहाँ पे ऐड कर सकते थे कि माइनस वन है इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर लेंगे, एक्स जोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो ये ओवरऑल आपका क्या कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो सिंपल बात है सर, देखिए एक्स प्लस वन अगर पावर एन है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, रिमाइंडर वो वन बचेगा। लेकिन जब माइनस वाला केस आएगा तो यहाँ पे दो केस हो सकता है, एक बार पावर जरूर देख लीजिएगा, ऑड है या इवन है। ये कॉन्सेप्ट था गाइज, इसी पे काफी सवालें करते हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए काफी सवालें बनी है तो हम बात करते हैं, फिर हम कुछ नई कॉन्सेप्ट सिखाएंगे। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा रहेगा, ठीक है। चलिए एक सवाल है, देखिएगा फटाफट से देखते चलेंगे, बस आप उसी कॉन्सेप्ट पे हम बात करना चाहेंगे जिस कॉन्सेप्ट पे हमने अभी बात किया था, ठीक है। क्या है ध्यान सुनिए, बोला what will remainder, क्या रिमाइंडर होगा यहाँ पे हमारा, हम बोले देखो भाई 29 सवाल देखिएगा सर, 29 का पावर कितना दिया हमारा 56 है, क्लियर है, 56 और डिवाइड कितना हमारा है 28। अब मुझे बताइएगा x प्लस वन, क्लियर है ना, x प्लस क्या था हमारा वन था, तो x प्लस वन में क्या करना है बताओ, तो क्या सर इसको हम फॉर्मेट ला सकते हैं क्या, 29 को क्या हम लिख सकते हैं क्या 28 प्लस वन कर सकते थे कि नहीं बताओ, और ये क्या हो जाएगा 56 और डिवाइड बाई क्या हो जाएगा यहाँ पे 28, ठीक है। अब मुझे बताइएगा x प्लस वन अपन x आ गया कि नहीं, तो यहाँ से सीधा सीधा रिमाइंडर क्या हो जाएगा बोलो, यहाँ पे सीधा सीधा रिमाइंडर बोल सकते हैं वन है तो वन का पावर एनीथिंग रिमाइंडर क्या हो जाएगा हमारा वन। कौन सा आंसर है देख लो, कहाँ से आपका आंसर है बी। एक का पूछा था गाइस एमपी Vyapam में 2018 में सवाल आया हुआ था, क्लियर है। तो यहाँ से उम्मीद करते हैं कोई भी बच्चे की दिक्कत यहाँ पे नहीं गया होगा, ठीक, डन, ठीक है। आइए बात करते हैं अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चलिए बोला फाइंड द रिमाइंडर ऑफ, बोला रिमाइंडर क्या है 43 का पावर समथिंग, चलो देखते क्या है सर। 43 का पावर हमारा है 322, 322 और डिवाइड हमारा क्या है हमारा 7 है, ठीक है। क्या मैं आपको बताऊं क्या 43 को क्या 7 के मल्टीपल लिख सकते हैं क्या, क्लियर है। चलो कैसे लिख सकते हैं सर, हम इसको लिख सकते थे, हम इसको लिख सकते थे 42 प्लस वन, क्लियर है, और पावर यहाँ पे क्या है 322, और गैस यहाँ पे याद रखिए 7 से डिवाइड करेंगे तब देखिएगा ये टर्म यहाँ पे 7 हो या 7 का मल्टीपल, वो रिमाइंडर जीरो देगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो अब यहाँ बोल सकते हो सर ये तो 7 से कट जाएगा कि 1 नहीं कटेगा, तो यहाँ पे देखो फिर से 1 का पावर एनीथिंग है ना, तो 1 का पावर एनीथिंग भाई 1 ही होने वाला है, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपका रिमाइंडर क्या देगा ये 1 देगा, ठीक है भाई। और देख लो कितना आसान सवाल है, 10-10 सेकंड से कम समय में सवाल को करके ले जाओगे, मेरा गारंटी है, ठीक है। कौन सा आंसर है बताओ, आंसर कौन सा बी है। कब पूछा था देखो सीजीपीएससी है ना, एडीआईएचएस 2014 में पूछा गया सवाल है, बहुत ही खूबसूरत और इसी लेवल का सवाल आपके स्टेट लेवल के पेपर में बन रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे, सवाल क्या देख लीजिए फटाफट से देखते हैं सवाल है क्या। पूछा क्या था सर, PSC 2017-18 में पूछा था, और इससे पहले ये सेम सवाल को cgl ने पूछा था। मैंने बार बार बोलता हूं कि आपके स्टेट लेवल में जितने एग्जाम है वो आपके cgl को ही कॉपी कर रहे हैं, उठा के वो सवाल डाल रहे हैं। अब देखिए ये सवाल को cgl दो हजार कब, 2000 और 2011 में पूछा गया, दो बार ऑलरेडी वो पूछ चुका था। तीसरा बार सवाल आपके कितने साल बाद उठाए थे, 17-18 में उठाया था, देख लीजिए। तो सेम सवाल है, उठा सवाल क्या देख लेते हैं सर। सवाल हमारा है 17 का पावर 200, 17 का पावर 200 है और डिवाइड क्या हमारा यहाँ पे 18 है। क्या हम यहाँ पे क्या कर 17 को लिख सकते हैं क्या 18 माइनस वन, क्लियर है क्या, और ये डिवाइड क्या हो जाएगा 18, और ये पावर याद रखिएगा 200। तो अभी हमने एक बात समझाया था कि x माइनस वन वाले केस में क्या बोले थे, पावर जरूर देखिएगा, पॉजिटिव है तो नेगेटिव रिमाइंडर देगा, और इवन नंबर है, अगर इवन नंबर है तो क्या देगा वो पॉजिटिव देगा। तो देख लो यहाँ पे, तो सर यहाँ से रिमाइंडर क्या बचेगा, हम बोले कुछ नहीं, माइनस वन का पावर कितना हो जाएगा बोलो, माइनस वन का पावर 200, और ये 200 नंबर इवन है तो डेफिनेटली क्या होगा ये वन ही आने वाला रिमाइंडर। अगर नेगेटिव ये ऑड नंबर होता तो सर चेंज हो जाता, ठीक है। तो इवन नंबर है, देखने की जरूरत नहीं है। कौन सा आंसर आपका वन, क्लियर है। देख लो सिंपल सवाल है, रखते चलिए सॉल्व होता चला जाएगा।
अब एक सवाल है, बहुत ही खूबसूरत सवाल है, आसान सा सवाल है। कब पूछा था देखो आपको, PSC पे पूछा था 2014-15 के पेपर में। बहुत ही नॉर्मल सवाल है मेरे हिसाब से। सवाल को पहले लिखना चाहूंगा मैं यहाँ पे, फोर सेवन सिक्स फोर का पावर है, ठीक है, सत्रह सौ पंचानवे, और ये डिवाइड किससे कर रहा है, पांच से। हम बोल रहे हैं यार, समझो मेरी बात, ध्यान सुनिएगा, क्या इसको हम यहाँ पे four seven six five minus one लिख सकते थे क्या? अब मुझे बताइएगा, क्या seven one seven nine five और ये डिवाइड क्या कर सकते हैं, पांच। मतलब ये वही बात है, x माइनस वन का एक कॉन्सेप्ट है। क्यों? क्योंकि ये टर्म यहाँ पे पांच लिखो या पांच का मल्टीपल लिखो, वो कट करके रिमाइंडर जीरो ही देगा। मेरी बात समझिएगा, अगर जरूरी नहीं कि वो सवाल पांच ही दिख जाए, पांच का मल्टीपल में भी ब्रेक करने की कोशिश करो आप, बहुत बढ़िया। तो सर यहां से क्या करूं, हम बोले देखो भाई देखो ये टर्म हमारा रिमाइंडर क्या देने वाला है, जीरो, और फाइनली हमारा यहाँ पे क्या बचेगा, माइनस वन। देखिएगा रिमाइंडर क्या बच रहा है हमारा, माइनस वन का पावर देखिएगा क्या है, सत्रह सौ पंचानवे, जो कि ये ऑड नंबर है, समझिए। और ऑड नंबर रहेगा तो मैं बार बार बोलता हूँ नेगेटिव रिमाइंडर देगा। तो सर यहाँ से रिमाइंडर हमारा क्या आ गया, बोलोगे क्या? हम बोले यहाँ से हमारा नेगेटिव क्या होगा, माइनस वन आएगा। लेकिन आपको क्या माइनस वन कहीं दिख रहा है क्या? और दिखेगा भी नहीं। मैंने कहा था कि नेगेटिव रिमाइंडर आपको नहीं दिखेगी, मेरी बात समझिए। तो सर नेगेटिव रिमाइंडर को पॉजिटिव में कन्वर्ट करने का कुछ तरीका है क्या? हम बोले क्या क्या बोला था कि जो नेगेटिव रिमाइंडर आ गया इसको कन्वर्ट करने का बड़ा आसान तरीका होता है कि जिस टर्म से आप भाग दे रहे हो उसी को ऐड कर दो। तो सर पांच से भाग दे रहा हूँ तो पांच ऐड कर दो, हम बोले हाँ, तो माइनस वन प्लस फाइव बराबर क्या हो गया, प्लस फोर। कौन सा आंसर है देख लीजिएगा, आंसर आपका कौन सा था, डी वाला था। क्लियर है क्या? तो गाइज बहुत ही सिंपल सवाल था मेरे हिसाब से, सारे कॉन्सेप्ट पर x प्लस वन है ना पर और x माइनस वन पे जितनी सवालें हैं मैं एक ही जगह करा के रख देता हूं, ठीक है। कुछ नई कॉन्सेप्ट पे नई सवाल आएगा तो कॉन्सेप्ट पहले क्लियर करूंगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइज ये रहेगा, देख सकते हैं एक बार कितना आसान सवाल है। देखें, देखिए सवाल क्या है, 127 का पावर है 97 प्लस, समझिएगा ये हमारा 97 टू द पावर 97 और ये आपका क्या डिवाइड कर रहा है, डिवाइड किससे कर रहे हो आप, 32 से। अब मुझे बताइए एक बार, इसको मैं ब्रेक करना चाहूंगा, बड़ा सिंपल सवाल है। क्या इसको हम इसको 128 माइनस वन कर सकते थे क्या? बोलो क्यों नहीं कर सकते थे, बिल्कुल कर देंगे। और ये 97 और डिवाइड 32 से अलग अलग कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्या इसको हम 96 प्लस वन संतानवे हो गया कि नहीं बताओ, हो गया कि नहीं हो गया बोलो। पावर 97 और डिवाइड बाय क्या कर देंगे 32। आप मुझे फिर बताइएगा, बिल्कुल वही फ्रेम में हम लोग लेके आ गए कि नहीं बताओ। सर ये 32 का कितना गुना, चार गुना, मतलब मतलब बत्तीस का मल्टीपल है, ये भी सर 32 का तीन गुना मतलब मल्टीपल है, हम बिल्कुल फ्रेम करना चाहेंगे। आइए देखिए सर ये तो रिमाइंडर जीरो देगा, तो यहाँ से रिमाइंडर क्या होगा माइनस वन, देखिए यहाँ पे रिमाइंडर क्या बचेगा माइनस वन और पावर कितना हो जाएगा 97। सर यहाँ पे क्या बचेगा, हम बोले प्लस वन बचेगा और क्या बच सकता है, क्योंकि ये तो करके रिमाइंडर जीरो देने वाला है। तो सर ये प्लस वन का पावर कितना हो जाएगा 97। आप मुझे बताइए एक बार आपको पावर ऑड है, दोनों बार ऑड ही है, तो कोई यहाँ से सर क्या होगा माइनस वन रिमाइंडर बचेगा और यहाँ से क्या होगा प्लस वन, और ये कट करके क्या होगा फाइनली आपका आंसर क्या होगा जीरो। तो कौन सा आंसर जीरो होगा ये देख लीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए। तो अब आसानी से सवाल कर पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से सवाल मैं करा दे रहा हूँ सारा सवाल। दस सेकंड पंद्रह सेकंड इससे ज्यादा सवाल में समय नहीं लगना चाहिए।
चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। कब पूछा था देखिए, SSC cgl में 2012 में पूछा गया सवाल है, मेरे हिसाब से आसान सा सवाल है, देख लीजिए सेम कॉन्सेप्ट पे सवाल है क्या, देखिए एक बार, डरिएगा मत कोई। 17 है ना का पावर 37 प्लस 29 का पावर 37 और ये डिवाइड किससे गाइस 23 से। हो सकता है कुछ देर के लिए बच्चे घबरा जाएं सवाल को देख करके, बट बहुत आसान सवाल है, एक बार घबराना नहीं है, सीखना है आपको, ठीक है। चलिए क्या करूं मैं, 17 को क्या कर सकता हूं सर, 17 को लिख दीजिए ना, हम बोले 23 माइनस सिक्स कर सकते थे क्या, ठीक है। और ये पावर कितना 37 और ये 23 से डिवाइड अब अलग अलग कर दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है भाई। अब यहां पे देखो, क्या 29 को हम 23 प्लस सिक्स लिख सकते थे क्या? बोलो क्यों नहीं लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। पावर 37 रहने दीजिएगा और ये रिमाइंडर क्या हो जाएगा, ये डिवाइड किससे किए थे 23 से, 23 लिख दो। अब मुझे ध्यान से देखिए, वही तो सवाल x माइनस वन और x प्लस वन वाले कॉन्सेप्ट पे है ये सवाल। आप बोलोगे सर यहाँ पे देखिए x माइनस है ना a था अपॉन x था, तो a का पावर समथिंग था, तो यहाँ पे क्या बच रहा है आपको, यहाँ तो a नहीं सिक्स है, माइनस सिक्स, तो सर ये माइनस सिक्स का पावर रिमाइंडर बचेगा कितना 37। और इस टर्म को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये x plus a upon x के कॉन्सेप्ट पर है, तो यहाँ पर a के जगह पर सिक्स था तो सिक्स टू द पावर क्या बच गया 37। आप मुझे बताइएगा ये नेगेटिव ये पॉजिटिव पावर ऑड है तो डेफिनेटली कट करके यहाँ पे रिमाइंडर क्या देगा आपको, जीरो देगा। तो काफी खूबसूरत कॉन्सेप्ट वाला सवाल था, उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको बहुत ही क्लियरली समझ में आया होगा, ठीक है। तमाम एग्जाम में आए हुए सवाल को बहुत ही सिंपल भाषा में आप तक पहुंचा दूंगा, बस आप नोट्स बनाते रखिएगा, ठीक है। नोट्स बना के रखेंगे ताकि एग्जाम से पहले आपको नोट्स रिवीजन करने में थोड़ा सा हेल्पफुल होगा, ठीक है। चलिए तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइज ये रहेगा, ठीक है। आइए करना क्या है समझते हैं। अब ये बहुत ही आसान सा सवाल आ गया आपके लिए। तो यहाँ पे क्या है सवाल देखिएगा एक बार। सर ये nine to the power sixty eight है, हम बोले हाँ, minus seven to the power sir ये हो गया सिक्सटी एट और ये डिवाइड किससे कर रहे हो आप, फोर से। ध्यान से सुनिएगा, सेम कॉन्सेप्ट है, फोर या फोर के मल्टीपल के टर्म में उसको हम ब्रेक करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। सर ये नौ है, यहाँ पे आठ लिख सकते हो क्या, बोले लिख लो ना, आठ प्लस एक, क्योंकि आठ इसलिए लिखते हो कि चार से एक कटने वाला टर्म है, और ये हम सिक्सटी एट लिख रहा हूं, ये माइनस है गाइज, माइनस लिख दो, चार को यहाँ भाग दे दो अलग अलग टर्म से, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, क्या ये हम सात को आठ माइनस एक लिख सकते थे क्या? आप बोलो क्यों नहीं लिख सकते थे यार, लिख देंगे बिल्कुल। और ये डिवाइड फिर क्या कर रहा हूँ चार से, आप मुझे बताइएगा। यहाँ पे देखो ये चार से ये कट जाएगा तो यहाँ से रिमाइंडर क्या बचेगा सर, यहाँ से वन बचेगा, वन का पावर क्या है इवन नंबर है सर, ये माइनस, और यहाँ पे क्या बचे देखो यहाँ से माइनस वन बचेगा, यानी कि sixty eight remainder, direct remainder लिख रहा हूँ, समझ सकते हो आप ये बात को। तो बोलो सर ये वन का पावर एनीथिंग होगा तो क्या होगा, प्लस में तो वन ही बचेगा रिमाइंडर यहाँ से, लेकिन माइनस वन का पावर इवन है मतलब ये भी वन होगा, और वन वन कट के क्या होगा यहाँ से फिर से आंसर क्या होगा आपका जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख पा रहे कौन सा आंसर आपका है सी। कब पूछा था क्वेश्चन देखिएगा, PSC 2016-17 के सेशन में पूछा गया सवाल था, जो बहुत ही सिंपल भाषा में हम लोग क्या किए, इसको डील कर लिए। क्लियर है? तो जो भी है स्टेट लेवल के सारे सवाल मैं करा रहा हूं ताकि, और स्टेट लेवल में इससे टफ सवाल पूछते भी नहीं है, दिक्कत वही है, ठीक है। लेकिन अभी जो रिसेंट एक दो साल की बात करें, इससे खास करके 2022 में पेपर जो इतने हुए हैं, काफी पेपर टफ देखने को मिला था और उन्होंने कुछ किया नहीं था, वो cgl के पेपर को उठाकर डायरेक्ट यहाँ पे पेस्ट कर दिया था, ठीक है। इस वजह से देखते हुए कुछ अच्छे लेवल के सवाल भी देखने को आपको सेशन में मिलेंगे। RRB ntpc 2016 के पेपर में आए हुए बहुत ही खूबसूरत सवाल मेरे हिसाब से, देखते क्या है सवाल। सवाल पूछा था सर 18 का पावर, समझिएगा सर 18 का पावर यहां पे दिया था 29 और ये प्लस क्या था 3 और ये डिवाइड किससे किया गया था गाइस, ये डिवाइड 17 से। मुझे लगता है एक लाइन का सवाल है, बस एक लाइन का सवाल है, देखते चलिए आप। क्या हम ये 18 को 17 प्लस 1 कर सकते हो क्या? बोलो क्यों नहीं कर सकते हो, बिल्कुल कर दो भाई। चलो, और ये 29 और ये प्लस 3 रहने दीजिएगा, ठीक है। अब ये डिवाइड क्या कर सकते हो, देखो डिवाइड अलग चाहो तो एक साथ कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, 17 से। तो इस टर्म को थोड़ा देखो ध्यान से, x plus one upon x का पावर समथिंग, तो आप बोलोगे सर यहां से जो है ना, यहां से रिमाइंडर 1 आएगा, ठीक है, और यहां से प्लस क्या होगा 3, तो ऑलरेडी आप डिवाइड 17 से कर रहे थे, कर लो। तो सर यहां से जो रिमाइंडर आएगा हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल देखो चार बटे सत्रह का मतलब है रिमाइंडर हमारा क्या देगा 4, और कौन सा आंसर 4 है आप देख लीजिए एक बार, ठीक है। एक बार आप देखिए आंसर कौन सा 4 है, तो आंसर नंबर क्या है बी, ठीक है। तो इस तरह के सवाल अगर आ रहे हैं तो मुझे लगता है कि 10-10 12 सेकंड का सवाल होती है, ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ये कितनी बार सवाल पूछिए, थोड़ा इस पर बात कर लेंगे। सवाल SSC cgl मेंस में 2011 में पूछा गया था, उस सवाल को हूबहू अमीन का जो पेपर छत्तीसगढ़ में हुआ था उसमें 2017 में रिपीट कर दिया था, उठा करके हूबहू सवाल को डाल दिया था। तो ये सवाल आप देख सकते हैं कि cgl मेंस का सवाल 11 में था, उसको उठा के इन्होंने डाला था अमीन में अभी। तो आपको मैं बता रहा हूं कि पेपर में क्या पूछा रहा है अभी, ठीक। क्या खूबसूरत सवाल है भाई, बहुत आसान सवाल है, एक बार जरूर देखना चाहेंगे हम लोग। सर सवाल 67 है, का पावर भी 67 लिया है और प्लस कितना है 67 है। पिछला सवाल जो किए थे उसी कॉन्सेप्ट पे इन्होंने पूछा है सवाल को, और ये हमारा 68 है। हम फोकस इस टर्म पे करेंगे, क्या 67 को क्या लिख सकते हैं, तो आप बोलोगे सर 60 हम जो लिख सकते हैं इसको कि 68 माइनस 1, तो हम लिख दो 68 माइनस 1 का पावर कितना होगा 67, हमने इसको डिवाइड कैसे कर दिया 68 से, और ये प्लस में जो अलग से 67 इसको रहने दीजिएगा, वो हम बाद में इसका कर लेंगे हिसाब। क्लियर है? आइए x minus one upon x, देखो माइनस वन का पावर अगर गई जो ऑड नंबर है मतलब नेगेटिव रिमाइंडर देगा, ये बात यहां से याद रखिएगा। तो ये पूरे टर्म से नेगेटिव माइनस वन का पावर देख लीजिए, ऑड है मतलब माइनस वन रिमाइंडर देगा, और प्लस सिक्सटी सेवन था गाइस उसको देख लीजिए, और डिवाइड किससे कर रहे हैं आप 68 से। तो सर माइनस वन और प्लस सिक्सटी सेवन का मतलब है सिक्सटी सिक्स यानी छियासठ डिवाइड बाई सिक्सटी एट, मतलब रिमाइंडर क्या होगा गाइस याद रखिएगा। यहाँ से रिमाइंडर जो आपका है छियासठ आ रहा है, देखिए कुछ ऑप्शन में आपका, तो ऑप्शन नंबर क्या है सी है। तो भले मेंस के सवाल हो, भले आपके रिपीट किया हुआ सवाल हो, लेकिन कौन सा आपको याद होना चाहिए, x plus one upon x है ना, या x minus one upon x के फॉर्मेट में बिठाने का तरीका पता होना चाहिए। मुझे लगता है कि काफी खूबसूरत सवाल था, कर लोगे?
ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ये रहा। देखिए बात करते हैं, कब सवाल पूछा गया था सर? ये सवाल SSC cgl मेंस 2012 का सवाल है, हो सके आने वाले वक्त में इसको रिपीट करें पेपर में, जरूर बात करते हैं। क्या टफ सवाल है क्या? बिल्कुल भी नहीं है। सवाल को थोड़ा सा नजर डाल लीजिए। नाइन टू दी पावर क्या गाइस सिक्सटीन प्लस क्या ये सिक्स और डिवाइड किससे कर रहे हो आप? एट से। समझ में आ गया सर? सेम सवाल आप रिपीट करा रहे हो, बिल्कुल हाँ। इतनी बार कर डालोगे, इतनी बार कर डालो कि पेपर में आपको समझ में आ जाए सर करना क्या अगला स्टेप, स्टेप क्लियर हो सवाल देख करके। क्या ये नाइन को हम क्या कर सकते थे सर? ये इसको एट प्लस वन कर दीजिए ना, हम बोले बहुत बढ़िया। और ये सोलह और ये प्लस छह इसको रहने दो एक बार, आप क्लियर है क्या? इसको आठ से डिवाइड कर दो, देखो x plus one upon x का पावर एन जो भी है, तो सर यहाँ से रिमाइंडर क्या होगा? देखो यहाँ पे वन का पावर सोलह है, मतलब क्या वन ही होने वाला, रिमाइंडर वन होगा, वहां प्लस क्या सिक्स और डिवाइड किससे करते एट से। तो आप देख सकते हो सर सेवन बाई एट का मतलब है कि रिमाइंडर यहाँ से डायरेक्ट क्या निकल गया आपका सेवन। कौन सा ऑप्शन है एक बार आप नजर डाल लीजिए, कौन सा ऑप्शन है आप देखिएगा सर, ऑप्शन नंबर क्या है हमारा ए है, क्लियर है। तो आप देख सकते हैं सर कितनी खूबसूरत सवालें करा रहे हैं हम लोग। और अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ये रहा। कई बार क्या था दोस्त कि हम जब सवाल सॉल्व करते हैं तो रिमाइंडर हमारा नेगेटिव आएगा, जिसकी चर्चा में मैं स्टार्टिंग में ही कर चुके हैं कि नेगेटिव रिमाइंडर को पॉजिटिव में कन्वर्ट करने का तरीका क्या होता है और आखिर उसकी एप्लीकेशन भी देखना बहुत जरूरी है। इसका सवाल पूछा देखिएगा, यूपीएसआई का सवाल है, यूपी में जो एसआई का पेपर हुआ था 2021 में, उसमें एक सवाल पूछा है, बहुत ही खूबसूरत सवाल है, ये डील करते हैं हम लोग, ठीक है। सवाल क्या था सर, 35 का पावर है हमारा 49 और माइनस का क्या हमारा 14, और अगर डिवाइड बात करें किससे क्या हमारा 36 से। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया सर, उसी कॉन्सेप्ट को उन्होंने रिपीट किया, बार बार रिपीट वही होगा। क्या 35 को लिख सकते थे क्या? हम बोले क्या 36 माइनस वन यानी 36 माइनस एक कर दीजिए ना, और पावर क्या हो जाएगा उनचास, और डिवाइड क्या हो जाएगा यहाँ से 36, और ये प्लस जो है माइनस में ये सॉरी यहाँ पे देख लीजिएगा एक बार क्या ये माइनस, ठीक है, तो ये माइनस है 14 रहने दीजिएगा। यहां से बात क्लियर बन गई आपको कि सर ये x minus one upon x के फॉर्मेट में है, मतलब ये सर माइनस वन जो है का पावर कितना हो जाएगा 49 और ये माइनस का 14 होगा। हम बोले ठीक है रिमाइंडर की बात कर रहे हैं। अब मुझे बताइएगा माइनस का पावर माइनस वन का पावर जब भी ऑड नंबर आएगा मतलब नेगेटिव रिमाइंडर देगी, कंफर्म है। तो सर यहां से जो रिमाइंडर आएगा माइनस वन आएगा और यहाँ पे माइनस का चौदह, और ये डिवाइड जिससे करते हो छत्तीस तो रहेगा ही, हम ये रिमाइंडर की बात कर रहे थे, ठीक है। तो सर फाइनली बोलोगे सर रिमाइंडर तो हो जाएगा माइनस पंद्रह, लेकिन हमने क्या बोला था माइनस में कोई रिमाइंडर आपको दिखेगा नहीं, कहीं दिख भी नहीं रहा है, और दिखेगा भी क्यों, ठीक है। तो सर नेगेटिव रिमाइंडर को पॉजिटिव में कन्वर्ट करने का तरीका क्या बोले थे, हम बोले जिस नंबर से भाग दे रहे थे सर, भाग किससे थे छत्तीस से, उसको एक बार इसमें आप जोड़ दो, छत्तीस को जिससे जोड़ दोगे तो आपको रिमाइंडर क्या मिल जाएगा यहाँ पे प्लस का ट्वेंटी वन। अब देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन में आपका दिख रहा है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए, ठीक। तो कभी कभी नेगेटिव रिमाइंडर अगर आ जाए तो घबराइए मत, उसको आराम से हम पॉजिटिव में कन्वर्ट करने का तरीका बहुत सीख के रखे थे। आइए नेगेटिव रिमाइंडर पे कुछ और खूबसूरत सवाल हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद ही हम सेशन को आगे बढ़ाएंगे, क्लियर। अगर अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, झारखंड एसआई का सवाल है, ठीक है। अभी जो अठारह में जो पेपर हुआ था झारखंड एसआई में, वहां पे सवाल पूछा गया था, मुझे लगता है बहुत ही आसान सा सवाल है, बहुत ही खूबसूरत सवाल है।
एक बात अभी आपको हम पढ़ाए थे कि ऊपर नीचे अगर हम मान लो दो से कैंसिल कर दिए तो लास्ट में जो रिमाइंडर आएगा उसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर हम ऊपर नीचे मान लो गाइस तीन से कैंसिल कर दे तो रिमाइंडर जो भी आएगा उसको हम तीन से मल्टीप्लाई करिए। कॉन्सेप्ट ने पढ़ाया था आपको, उसी कॉन्सेप्ट पे खूबसूरत सवाल पूछा गया था। देखिए कैंसिल करना भी जरूरी होता है और क्योंकि भाई सवाल को आसान करना है। ये सवाल की देखिए खूबसूरती कितनी है, क्लियर है। Three to the power one sixty two guys याद देखिएगा, और डिवाइड कितना दिया यहाँ पे वन सिक्सटी टू। डेफिनेटली अगर ये बच्चा इस कॉन्सेप्ट को नहीं लगाएगा तो उसके लिए काफी तकलीफ की बात होगी यहाँ पे सॉल्व करना, ठीक है। क्या करूं, हम बोले यार रिमाइंडर मतलब देखो जिस नंबर से भाग दे रहे हो काफी बड़ा टर्म है, डिवाइजर काफी बड़ा है, तो क्या करें, हम बोले यार क्या करें, जब भी बड़े टर्म आए तो को-, कोशिश कीजिएगा इसको आप ब्रेक कर लेने का, ठीक है। इसको आप ब्रेक कर लीजिए। सर इसको ब्रेक कैसे करूंगा, हम बोले देख लो यहाँ पे, यहाँ पे देखिएगा क्या थ्री का पावर वन सिक्सटी टू और इसको क्या हम यहाँ पे दो गुने टू इंटू एट्टी वन कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं कि नहीं, हम बोले बिल्कुल कर सकते हैं। अब यहां पर जब 81 आ गया था, बोलो सर 81 का मतलब हम लोग समझते हैं थ्री टू दी पावर कितना फोर, हम लोग ये समझते हैं। हम बोले बहुत बढ़िया, तो ये जो है ना थ्री का पावर अलग कर लो, थ्री टू दी पावर फोर को अलग करो और यहाँ पे अगर पावर चार को हटा लोगे तो यहाँ क्या बचेगा 158, और नीचे क्या था गाइज आपका टू इंटू एट्टी वन। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये 81 और 81 कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि थ्री टू दी पावर फोर का मतलब 81 ही होता है। तो फाइनली ये सवाल क्या बचेगा बताऊं क्या, थ्री टू दी पावर 158 और डिवाइड बाय क्या होगा टू। तो यहां से देखिए थ्री को हम लोग क्या करते हैं टू प्लस वन, तो फाइनली यहां से जब लिखोगे इसको तो यहां से रिमाइंडर क्या बचेगा बोलो, वन का पावर समथिंग मतलब रिमाइंडर वन बच गया। कई बच्चे वन मार्क करके आ जाएंगे और गलत करके आप आ जाओगे, क्लियर है क्या। कई बच्चे ये काम करेंगे, उसको लगेगा सर हमारा वन आ गया मतलब हमारा आंसर बिल्कुल सही है, बट गलत आंसर है। सुन लो ध्यान से, क्यों। अब मुझे बताइए कि आप ऊपर नीचे क्या कैंसिल किए, सर हम ऊपर नीचे 81 कैंसिल किए, तो लास्ट में जो भी आंसर आ रहा है आपको उसको 81 से इंटू तो करोगे, क्योंकि जो यहां पर आप कैंसिल किए थे उससे लास्ट में इंटू करना होगा, ये बात बार बार मैं बता रहा हूं, ठीक है। तो सर ये वन इंटू एट्टी वन, तो यहां से रिमाइंडर क्या होगा आपका 81 होगा, ना कि आपका वन होगा। क्लियर है गाइस। तो आपका आंसर क्या होगा डी, देख लीजिएगा। तो जो आपके जो मिस्टेक वाला सवाल था उसको मैं यहाँ पे रख दिया हूं, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अगर दिक्कत है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा ताकि मैं उसको फिर से वापस पार्ट टू में ले सकूं, ठीक है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइज ये रहेगा, ये बहुत ही खूबसूरत सा सवाल है। अब यहां से अगर आप बात करते हो तो यहां पे आपकी तकलीफें थोड़ा शुरू होती है, क्योंकि अभी तक हमारे दिमाग में एक ही चल रहा था, अभी तो एक ही कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे क्या, कि x plus one upon x या x minus one upon x के कॉन्सेप्ट पे सारे सवाल बन जाएंगे, जो गलत है। अब सारे हर तरह के सवाल को नहीं कर पाओगे, ये बात समझिए आप। कुछ सवाल ऐसे होते गए जो इस फॉर्मेट में नहीं बैठेगा, और जब नहीं बैठेगा तो वही सवाल थोड़ा सा आपके SSC लेवल के मेंस लेवल की अप्रोच करने लग जाता है, ठीक है। कई बार आपके स्टेट लेवल में वहां पे सवाल पूछिए, इसलिए मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि इस कॉन्सेप्ट को अब इसको हर जगह इंप्लीमेंट नहीं कर पाओगे। जैसे एक सवाल आप देख सकते हैं three to the power two one four six upon क्या सेवनटीन। इस सवाल को आप कभी भी थ्री को आप x प्लस वन या x माइनस वन के कॉन्सेप्ट पर नहीं बैठा पाएंगे चाह कर भी। इसलिए गाइज आज की नई बात आपको सीखना होगा, जिस मेथ, जिस मेथड का नाम होगा टोसन मेथड। क्या होगा guys, Tosen method. Tosen method को सीखते हैं और उस पर हम जितनी एप्लीकेशन हो सकता है हम तमाम करा करके, क्योंकि भाई टोसन मेथड अगर सीख जाओगे तो कोई भी सवाल को आप कर ले जाओगे। इससे पहले जितने सवाल किए थे टोसन मेथड से उसको आप आसान बना सकते थे, ठीक है।
आइए नई कॉन्सेप्ट सिखाता है टोसेंट मेथड है क्या कि, ठीक है भाई, पहले टोसेंट मेथड है क्या, हिंट डालिएगा टोसेंट मेथड। नई मेथड सीख रहे हो, कॉपी में डाल लो टोसेंट मेथड, ठीक। बहुत ज्यादा मेथड पढ़ने की जरूरत आपको नहीं है, कम से कम रूल्स में ज्यादा से ज्यादा सवाल कराने की हमारी कोशिश होगी। सर टोसेंट मेथड क्या होगा एक बार सिखाइएगा, हम बोले बिल्कुल सिखा देते हैं। एक सवाल अभी आपने आप देखा था, पिछला सवाल ही दिखा रहा हूं मैं आपको। सवाल कितना था, थ्री टू द पावर है ना two one four six divide by seventeen, जैसे मैं सवाल बोल रहा हूं, ठीक है, three to the power two one four six divide by कितना था हमारा सेवनटीन। अब गाइस क्या करते हैं हम लोग, टोसेंट निकालते हैं। सर टोसेंट किसका निकालोगे आप? हम बोले जिस टर्म से आप डिवाइड करते हो ना इसी टर्म को का टोसेंट निकालते हैं। फिर आपका सवाल होगा जिस नंबर का टोसेंट निकाल रहे हैं सर, हो सकता है वो एक प्राइम नंबर हो यानी एक क्या अभाज्य संख्या हो, या हो सकता है वो एक कंपोजिट नंबर हो मतलब भाज्य संख्या हो। तो सर हमें दोनों बताइए, क्योंकि जिस नंबर से भाग देते हैं वो प्राइम भी हो सकती है और हमारा वो कंपोजिट भी हो सकता है। अब बोले बिल्कुल सही जवाब है आपका, मतलब क्वेश्चन उठ रहा है मन में, हम दोनों की सिखाते हैं, ठीक है। तो यहीं पर सवाल उठ रहा है कि यह सत्रह हो सके कल ये बारह हो जाए, हो सके अठारह हो जाए, जो कंपोजिट नंबर है। तो यहाँ पे हेडिंग पहले डाल लेते हैं हम लोग, दो तरह सीख लेते हैं, ठीक है। टोसेंट ऑफ प्राइम नंबर, ठीक है भाई, प्राइम नंबर मतलब अभाज्य संख्या, ठीक है, टोसेंट ऑफ प्राइम नंबर। भाई याद रखना टोसेंट नंबर अगर प्राइम नंबर की बात करो तो सीधा एक कम कर दो, ठीक है, ये प्राइम नंबर टोसेंट निकल जाएगा। सत्रह है तो उसमें एक कम कर दो सोलह, अगर पांच है तो उसमें एक कम कर दो चार टोसेंट हो गया। मतलब प्राइम नंबर का टोसेंट के लिए हम एक कम कर देते हैं, सिंपल बात करें। सर क्यों करते हैं बात पे सिखा देता हूँ। हालांकि चलिए अगर मैं बोल रहा हूँ सत्रह, तो सत्रह का प्राइम फैक्टर आप ब्रेक करो। सर प्राइम फैक्टर तो इसका वन इंटू सत्रह, सत्रह एक तो प्राइम नंबर है नहीं, मतलब ओवरऑल सर इसका प्राइम क्या है, प्राइम फैक्टर एक ही निकलेगा सत्रह ही, ठीक है। तो भाई करते क्या, टोसेंट कैसे निकालते देख लो। टोसेंट निकाले तरीका, जिसका निकाल रहे हो उसको मल्टीपल में रख लो, ठीक है भाई, सत्रह का निकाले सत्रह को मल्टीपल में रख लो, और one minus one upon prime factor, prime factor तो एक ही नंबर है क्या, सत्रह, यहाँ पे रख दो। तो आप देख लीजिएगा सेवनटीन इंटू सत्रह में से एक जगह क्या होगा सोलह, सोलह बटे कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह सत्रह कट के क्या हो जाएगा हमारा आ गया टोसेंट, क्या हो गया हमारा सोलह हो गया। इसलिए बोलता हूं कि प्राइम नंबर की टोसेंट दिखे तो एक कम कर देना सीधे सीधे, आपको निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। चलिए अगर हम बात करते हैं भाई हमको पांच का टोसेंट बताओ, पांच का, तो हमने बोला इसको प्राइम फैक्टर में ब्रेक करो तो वन इंटू फाइव, तो वन तो प्राइम नंबर है नहीं, तो भाई फाइव होगा, तो इसका टोसेंट कैसे निकलेगा देखो, जिसको निकालोगे इसको इंटू में रख लो, डन। अब देखिएगा वन माइनस वन बाई कितना होगा, एक ही प्राइम फैक्टर है फाइव, तो इसको रख दो यहाँ पे, तो बराबर देखो फाइव इंटू फाइव में से वन गया फोर, फोर बाई क्या हो गया फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, क्या हो जाएगा टोसेंट हमारा कितना निकल गया हमारा फोर निकल गया। तो उम्मीद करते हैं कि ये प्राइम नंबर का जो टोसेंट है ना इसको निकालना सीख गया होगा। हमारा मकसद है कि हम कंपोजिट नंबर यानी भाज्य संख्या का सीखें, वो आपको हो सके परेशान कर दे टोसेंट निकालने के लिए, ठीक है, उस पर जरूर बात करते हैं, ठीक है। इसे हेडिंग डाल लो, बस दो मिनट और रुक जाओ ताकि हम सवालों टोसेंट से आसानी से करा पाए। लिखिए हेडिंग, ठीक है, quotient of composite number, composite का हिंदी क्या होता है, भाज्य संख्या, ठीक है भाई, कंपोजिट नंबर। एक बात सीखते हैं, बहुत आसान है गाइस। कंपोजिट नंबर क्या हो सकता है आपका, हम बोले यार छह भी तो हो सकता है, हम बोले हाँ हो सकता है। तो याद रखिए कंपोजिट नंबर को आप क्या करो, पहले प्राइम फैक्टर में ब्रेक करो। सर प्राइम फैक्टर में क्या होगा, दो गुने क्या होगा, तीन, हम बोले हाँ। अब इसका टोसन निकालो, टोसन निकालने एक ही तरीका है, जिस नंबर का निकालोगे उसको इंटू जरूर ले लेना, ठीक है। अब क्या करें सर, यहाँ पे दो प्राइम फैक्टर है, हम बोले ठीक है, वन माइनस वन अपन पहला प्राइम फैक्टर मतलब दो, सर एक और फैक्टर है, हम बोले हाँ ठीक है। अब फिर से करोगे इंटू में वन माइनस वन अपन कितना, दूसरा प्राइम फैक्टर। अब मुझे बताइएगा ये क्या है, सिक्स, और ये क्या हो जाएगा, ब्रेक कर लो वन बाई टू, और ये क्या हो जाएगा वन बाई क्या, ये टू, टू बाई क्या हो जाएगा थ्री, तो तीन दूनी छः, छः कट जाएगा और यहाँ से क्या बच गया टू, मतलब छः का टोसन कितना हो गया हमारा टू। आप बोलो सर टोसन निकलवा क्यों रहो, हमें ये समझ नहीं आ रहा। हम बोले टोसेंट को निकाल इसलिए रहे हैं कि टोसेंट से हम क्या करेंगे, उसके पावर को भाग देकर के इसको मिनिमाइज कर लेंगे और सवाल को आसान कर लेंगे। हम इसके एप्लीकेशन पे बात जरूर करेंगे, फिलहाल टोसन निकालना आप सीख जाइए, ठीक है। अब टोसेंट मैं एक और नंबर का सिखा रहा हूँ, मान लो अगर आपको टोसन निकालना, मान लीजिए, मान लीजिए अगर आपको टोसेंट चाहिए किसका, एक नंबर आपको ले रहा हूँ यहाँ पे, एक नंबर हम ले रहे हैं यहाँ पे कितना, बारह का, ठीक है, बारह का टोसेंट। हम बोले सुनो सबसे पहले इसका फैक्टर ब्रेक करो, प्राइम फैक्टर, तो दो गुने दो गुने कितना हो जाएगा तीन, तो बोलोगे सर यहाँ पे दो तो दो बार आ रहा है, हम बोले दो बार आना है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। याद रखिए वो तीन बार भी आता है या चार भी आता है, लेकिन उसको लेंगे हम एक ही बार, ठीक है। चलिए इसका टोसन निकाल के दिखाता हूँ। सबसे बारह का निकाला, बारह को इंटू रख लो, वन माइनस वन बाई क्या टू, एक ही बार लेना है दो, भले वो पांच बार क्यों नहीं आ जाए, दस बार क्यों नहीं आ जाए, लेना एक ही बार है इसको, ठीक है। अब देखिएगा सर ये वन माइनस वन बाई क्या हो जाएगा थ्री, बात खत्म। तो सर ये क्या हो जाएगा ट्वेल्व इंटू ये वन बाई क्या हो जाएगा टू, और ये क्या हो जाएगा इस टू बाई कितना हो जाएगा थ्री, छह से करा दो दो बार में, और दो गुने दो कितना हो जाएगा चार, मतलब इसका टोसन कितना हो गया आपका चार, ठीक है। आइए अब आपको टोसन में आपको निकालने सिखा रहा हूँ अठारह का, कैसे निकालोगे आप? सर एक नंबर ले रहा हूँ यहाँ पे क्या एटीन, हम बोले निकालना बेहद आसान है, सबसे पहले इसका प्राइम फैक्टर ब्रेक कर लो। Sir two into three into three, इसका प्राइम फैक्टर क्या होगा two into three into by three, समझिएगा। तो सर टोसन कैसे निकलेगा, हम बोले बहुत आसान है, जिस नंबर का निकालोगे उसको इंटू रख लो, वन माइनस वन अपन पहला प्राइम फैक्टर टू, और तीन भले दो बार आया है लेकिन लेना है आपको एक ही बार, ठीक है दोस्त। तो अब यहाँ पे आप निकालिए सर क्या कर लेंगे, यहाँ पे वन माइनस वन बाई क्या कर लोगे बोलो आप थ्री कर लोगे, तो सर ये हो जाएगा एटीन और ये हो जाएगा कितना वन बाई टू, गाइस ये हो जाएगा हमारा टू बाई कितना थ्री, तो छः से कटाओगे कितना तीन बार में, और तीन दूनी कितना हो जाएगा छः, तो टोसन कितना निकल गया आपका छः। तो उम्मीद करता हूँ कुछ भी कोई भी नंबर हो गया जब टोसन निकालना बहुत ही आसानी से सीख चुके हैं, ठीक है। चलिए तो टोसन निकालना सीख चुके हैं तो आपको चलिए सवाल की ओर वापस आ जाते हैं एक बार हम, ठीक है, वापस उस सवाल पे जरूर बात करना चाहेंगे हम लोग एक बार। एक सवाल हम लोग का था, चलिए देख लेते हैं क्या है, ठीक है, ये सवाल था, ठीक है, ये सवाल था। आप मुझे बताइएगा इस सवाल को कितना आसानी से हम कर ले जाते हैं, देख लीजिए आप, देखिए सवाल को ध्यान सुनिएगा।
कितना, हम सीधा सीधा बात करेंगे, three to the power two one four six divide by कितना, कितना सेवन, सेवनटीन। चलो सेवनटीन का मुझे टोसेंट बता दो सर, इसका टोसेंट एक कम कर दो हो जाएगा क्या, सोलह। याद रखिए टोसेंट हम इसलिए निकालते हैं कि टोसेंट से हम पावर को डिवाइड कर सकें। अब सीधा सीधा सोलह को ले लो और यहाँ पे क्या करो, सवाल को देख लो आप, यहाँ पे कुछ करना नहीं है सर। ये क्या करें हम, थ्री टू द पावर कितना है टू वन फोर सिक्स, इसको पूरे पावर को डिवाइड किससे करना, सत्रह का टोसेंट से। कितना टोसेंट है, सोलह निकला और डिवाइड सत्रह तो रहेगा ही। तो देखिएगा सीधा सीधा सोलह से डिवाइड करो, क्या होगा, सोलह का सोलह बच गया पाँच चौवन, सोलह तीन अड़तालीस बच गया कितना छः, यानी सोलह चौका चौंसठ, तो रिमाइंडर बच गया हमारा कितना दो। देख लीजिए पूरे टर्म को सोलह से डिवाइड करके देखिए रिमाइंडर दो बचेगा और हमारा डिवाइड कितना सत्रह से था, तो सर ये क्या बच गया नौ बटे कितना सत्रह गाइस, याद रखिएगा। तो रिमाइंडर हमारा क्या बच गया, यहाँ से देख लो नौ ही बच गया। तो कितना आसानी सवाल कर लिए। वे सवाल जो x plus one upon x और x minus one upon x पे ढूंढा करते थे, अब हम ढूंढेंगे नहीं, उसको हम डायरेक्ट निकाल पा रहे हैं। देख पा रहे हो कि नहीं, नो आंसर आ गया, ठीक है। तो कितना आसानी से हम टोसेंट सवाल कर पा रहे हैं, और टोसेंट से एक नहीं कई सवाल है, मैं रखा हूं, चलो स्क्रीनशॉट ले लो, चलिए देख लेते हैं। टोसेंट सवाल एक नहीं कई सवाल रख दिया हूं, और फटाफट सवाल को उड़ा दो आप, क्लियर है क्या? सवाल को सीधा उड़ाना है अब, ठीक है, सवाल को सीधा उड़ाना है। देख लो कब पूछा सवाल, SSC ने 2011 में पूछा था, सेम सवाल को रिपीट कब किया, अमीन का पेपर जो हुआ था 2017 में रिपीट किया है। सेम सवाल उठाइए तो क्वेश्चन से सवाल को निपटा देंगे अभी तुरंत हम लोग, ठीक है। चलो टू टू द पावर कितना हो जाएगा थर्टी वन गाइज, और डिवाइड किससे कर रहे हैं हम लोग बताइएगा, फाइव से। तो भाई कुछ नहीं करेंगे, देखो इस सवाल को देख लो, x plus one upon x या x minus one upon x में नहीं ला पाओगे, टोसेंट लगा दो। सर क्या करो, टोसेंट लगा दो, हम बोले हाँ टोसेंट लगाएंगे। सर पहले बताओ इसका, इसका टोसेंट, सर पांच का टोसेंट तो चार होने वाला है क्योंकि ये प्राइम नंबर है, तो सीधा सीधा कुछ नहीं करना, दो का पावर थर्टी वन है ना, इसको आप किससे डिवाइड करो, चार से, क्योंकि इसका टोसेंट से, और नीचे पांच तो रहने दो। तो सर थर्टी वन को चार से डिवाइड करेंगे, दो का पावर कितना हो जाएगा तीन, रिमाइंडर बचेगा, और पांच से भाग दे दो, मतलब क्या हो जाएगा ऊपर में आठ बटे क्या पांच, आठ को पांच से भाग दे दो, रिमाइंडर क्या बच रहा है बताओ, थ्री बच रहा है। तो देख लो कौन सा ऑप्शन है आपका गाइस, देख लो बी ऑप्शन है। तो भाई दस से बारह सेकंड ज्यादा समय नहीं लग सकता, मेरा चैलेंज है, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे है ना, ये रहेगा, देखिएगा ध्यान से, क्या है, तेरह का पावर क्या है सेवेंटी थ्री, और चौदह का पावर भी क्या है, है ना थ्री है, और इसको डिवाइड कैसे करना है यहाँ पे देख लो, कब पूछा देख लो आप, cg vyapam का पेपर हुआ था 2017 में, वहां पे पूछा था। तो जो ऐसे बच्चे इसको पता बहुत कॉम्प्लिकेटेड समझ के छोड़ भी देंगे, मुझे लगता है छोड़ने की जरूरत नहीं है, इसको आपको अटेम्प्ट करना चाहिए, ठीक है भाई, अटेम्प्ट करते हैं। चलिए अटेम्प्ट करके दिखाते हैं सवाल को कैसे बना सकते हैं। आइए यहाँ देखिएगा, तेरह का पावर कितना है सेवेंटी थ्री रहने दीजिएगा, प्लस ये फोर्टीन है गाइस, चौदह है का पावर कितना है तीन, और डिवाइड क्या कर सकते हैं आप लोग, किससे बोला था ग्यारह से। हम बोले सबसे पहले सवाल को ना थोड़ा छोटा करो, आप छोटा करके सवाल को आसान कर लो। सवाल कैसे छोटा होगा हम बोले देखते हैं, देखो पहले तेरह को डिवाइड करोगे क्या, तो कितना बचेगा रिमाइंडर दो, तेरह को ग्यारह से भाग दो कितना बचेगा दो, मतलब दो का पावर ये क्या हो जाएगा सेवेंटी थ्री, और यहाँ पे अगर चौदह को ग्यारह से भाग दो क्या बचेगा तीन, मतलब तीन का पावर कितना हो जाएगा तीन, और ये डिवाइड किससे हो जाएगा आपका इलेवन से। मुझे बताइएगा, इसको तो टोसन लगा ही दोगे यहाँ पे, है ना, ग्यारह देख लिए मतलब क्या है प्राइम नंबर है, इसका क्या होगा टोसन एक कम होगा मतलब दस। चलिए सवाल को थोड़ा आसान कर लेते हैं, देख लीजिए एक बार, ये तो हालांकि डायरेक्ट आ जाएगा यहाँ से। तो सर ये दो का पावर को हम लोग 73 जो था ना सर, इसको हम 11 अलग कर लिए और यहाँ पे हम इसको तीन का पावर नौ मतलब कितना सत्ताईस, सत्ताईस को हम लोग डिवाइड करेंगे ग्यारह अलग कर लेंगे। तो अभी आप तुरंत बोल सकते हो कि यहाँ पे इसका टोसन तो आपको पता चल गया था, इसका टोसन कितना दस, यानी कि इसको दस से डिवाइड कर दीजिए। हम बोले हाँ डिवाइड करते हैं। अब देखिए डिवाइड करते हैं तो क्या होगा समझिए, ठीक। तो सर डिवाइड करेंगे तो दो का पावर क्या बच गया, देखो ना तीन बच गया, ठीक है, और ये ग्यारह हो जाएगा। और यहाँ पे देखिएगा डिवाइड करो ग्यारह दूनी बाईस, बच कितना गया रिमाइंडर कितना हो जाएगा पाँच। तो यहाँ से मुझे एक चीज बताइए, अब दो का पावर आठ कितना, दो का पावर कितना हो जाएगा आठ, ठीक है। तो सर ये आठ ऊपर में यहाँ पे कितना बचा था, यहाँ पे तो आपका पांच रिमाइंडर बच ही गया था। तो सर ये पाँच और डिवाइड बाय क्या करोगे ग्यारह पूरा पूरा, तो ये हो जाएगा तेरह, तेरह को अगर ग्यारह से भाग दोगे तो रिमाइंडर फाइनली क्या बच रहा है आपका दो, देख लो क्या हो जाएगा रिमाइंडर दो। कौन सा ऑप्शन है गाइस, ऑप्शन नंबर बी। बहुत सिंपल सवाल था, देख सकते हैं आप पेपर में पूछा गया था। तो कहीं ना कहीं इसमें टोसन लगाने की जरूरत नहीं पड़ा, पावर कम है। देखो टोसन वहीं पे लगाता है जब पावर बहुत बड़ा होती है, देखिए छोटा पावर में टोसन लगाने का कोई फायदा है नहीं, वो तो आपको नॉर्मली दिख रहा है, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, कब पूछा था एक बार जरूर देखिए, बहुत ही खूबसूरत सवाल रखा हूं। SSC cgl दो हजार है ना अठारह का मेंस का पेपर का सवाल है गाइस। आपको लगता है सर इस लेवल के सवाल क्यों करा रहे हैं, इसलिए करा रहे हैं क्योंकि आने वाले वक्त में सेम सवाल को वो क्या करेगा, वो छाप देगा पेपर में। तो क्या करोगे आप, इससे कॉन्सेप्ट को डेवलप करो ना यार, कॉन्सेप्ट को, ठीक है। चलिए टोसेंट आता है तो सब कुछ आता है, देखिए टोसेंट आता है भाई सब कुछ कर देंगे, ठीक है। आओ पहला टर्म बोला सर x जो है सो है ना, x is the remainder. जब इसको डिवाइड करोगे तो क्या होगा, इसको अगर आप डिवाइड करोगे पांच से रिमाइंडर क्या बचेगा x। हम बोले ठीक है x का मान निकाल देंगे। हम बोले ठीक है थ्री का पावर कितना गया यहाँ पे है ना सिक्स वन टू एट फोर, ठीक है भाई। हम बोले ठीक है, अब समझिएगा इसको हम लोग किससे डिवाइड कर रहे हैं, पांच से। हम बोले ठीक है, हम बोले यार ऐसा करो ना, ये पावर पांच है ना ये, हम बोले ठीक है, क्या हम ऐसा कर सकते हैं क्या, क्या हम इसको three to the power four कर सकते थे क्या? हम बोले बिल्कुल कर देंगे यार, देखो ना, तो इसे चार से अगर निकाल लेंगे तो क्या बचेगा पंद्रह, और बचेगा कितना चार, और ये इक्कीस चौका चौरासी, और डिवाइड बाय कितना हो जाएगा पाँच। हमने ऐसा क्यों किया आप मुझे बस समझा रहे हैं। देखिए तीन का पावर चार मतलब एट्टी वन, ये एट्टी वन बना दिए हम, एट्टी वन बना दिए ताकि भाई पांच का डायरेक्ट क्या हो जाएगा मल्टीपल से थोड़ा सा एक ज्यादा आएगा, वो हम एक्स प्लस वन में इसको कन्वर्ट कर लिए, और one five four to one भाई ये देखो पांच से, तो मुझे बोला एट्टी वन को पांच से डिवाइड करोगे क्या बचा वन, वन का पावर एनीथिंग, यहाँ से रिमाइंडर क्या बच गया बताइएगा सर, यहाँ से रिमाइंडर क्या बच गया वन, और इसी को आप लोग नाम दिए थे यहाँ पे एक्स, मतलब बोल सकते हो सर एक्स का मान कितना आ चुका आपका वन आ चुका है, ठीक है, बहुत ही सिंपल भाषा में। अब एक आखिरी सवाल देख लीजिए इधर, वाई का मान कैसे निकलेगा, वाई का कैसे निकलेगा, फोर टू दी पावर कितना है नाइनटी सिक्स, और डिवाइड बाई कितना आपका बताइएगा, डिवाइड बाई कितना आपका सिक्स है। तो मेरे हिसाब से भाई देखो four to the power anything divide by six करोगे ना तो उसका रिमाइंडर चार ही बचेगा। अब निकाल के इसको एक बार आप देख सकते हो, ठीक है, four to the power ninety six divide by six, तो जरूरत नहीं पड़ेगा मेरे हिसाब से।
तो फोर का power anything divide by six, remainder क्या बच रहा है हमारा चार, और इसको हम लोग क्या नाम दे देंगे हम लोग वाई। तो वाई का भाई मान चार आ गया, एक्स का मान वन आ गया, तो अभी प्लग इन करो ना अब टू एक्स माइनस का वाई, चलिए प्लग इन करिए, टू इंटू एक्स के जगह पे क्या रख देंगे वन, और वाई के जगह पे क्या रख देंगे हम लोग चार। तो हमारा आंसर क्या होगा टू माइनस चार का मतलब माइनस का टू, लेकिन माइनस में आंसर हमको कहीं दिख रहा है क्या, अच्छा माइनस टू आंसर दिख रहा है आपका हमारा, ठीक है, तो माइनस का टू आंसर यहाँ पे दिख रहा है, देख लो, ठीक। तो D is your right answer. तो भले मेंस का सवाल है लेकिन ये फंडा अगर याद है तो भाई मेंस प्रीलिम्स कुछ भी नहीं होता भाई, कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है, कॉन्सेप्ट पे बात करिए आप, ठीक। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहेगा। देखिए ये सवाल SSC cgl 2009 में पूछा गया सवाल है, मेरे हिसाब से बहुत ही खूबसूरत सवाल है, बहुत ही आसान सवाल है, इसको टोसन से बनाइए तो बेटर होगा, ठीक। चलिए टोसन क्या लगाएंगे, ये एक्चुअली कंपोजिट इंडेक्स का सवाल है, ठीक है। बत्तीस का पावर भी बत्तीस दिया हुआ है और ये हमारा किससे डिवाइड किया गया सात से। अभी हम बात क्या किए कि सर जब पावर बहुत बड़ा हो तो हम लोग किसको लगाते हैं, हम लोग इसको हम लोग लगाते हैं टोसेंट को। तो सर टोसेंट तो सात का दिख रहा छह होगा, इसका टोसेंट तो हमको डायरेक्ट दिख रहा है सर, इसका टोसेंट तो हमको समझ में आ गया कि इसका टोसेंट होगा क्या छह। तो इन छह से डिवाइड करेंगे पावर को, बत्तीस का पावर हमारा पूरा इतना बड़ा दिख रहा है, मतलब इसको अलग से एक बार डिवाइड करके आप देख लो कि रिमाइंडर क्या बच रहा है। इसको अलग से कहाँ डिवाइड कर दूं मैं, यहाँ डिवाइड कर दूं क्या, यहाँ पे देखो बत्तीस का पावर बत्तीस को अगर हम छह से डिवाइड करेंगे तब यहाँ से बोल सकते थे सर इसको जो टर्म है ना ये बत्तीस, इसको हम छत्तीस और माइनस का चार लिख देंगे और पावर क्या लिख देंगे हम यहाँ पे बत्तीस और डिवाइड बाय क्या कर देंगे छह। तो सर छत्तीस छह से तो डेफिनेटली कट जाएगा, मतलब यहाँ से बचेगा माइनस चार का पावर क्या होगा बत्तीस और डिवाइड बाय क्या होगा छह। तो हम बोले चार का पावर एक तो माइनस का इवेंट है तो भाई स्वाभाविक है प्लस में रहेगा, तो चार का पावर एनीथिंग डिवाइड बाय छह, यहाँ से रिमाइंडर क्या आएगा आपका बोलो, यहाँ से रिमाइंडर क्या आएगा हमारा चार। तो मतलब सर ये जो रिमाइंडर चार लाए ना, हम बोले हाँ इसको यहाँ पे लाके क्या करोगे, इसके जगह पे चिपका दोगे, हम बोले हाँ चिपका देंगे। अब देखो यहाँ पे अब सीधा सवाल क्या बच गया, बत्तीस का पावर क्या चार, मतलब अब डिवाइड बाय क्या कर दोगे आप लोग सात कर दोगे कि नहीं कर दोगे बताओ। अब बताओ बत्तीस को अगर सात से भाग दो अट्ठाईस चला जाएगा, बचेगा कितना चार, मतलब चार का पावर चार और डिवाइड बाय कितना हो जाएगा सात। इसको चाहो अलग कर दूं, सात चार का पावर चार इसको दो कर लूं, चार का पावर दो गुने चार का पावर कितना हो गया दो, और डिवाइड बाय किससे कर लेंगे सात। देखिएगा बहुत ही अच्छा सवाल है समझना। तो सर ये क्या हो जाएगा, चार का पावर चार मतलब क्या सोलह गुने कितना हो जाएगा सोलह डिवाइड क्या हो जाएगा हमारा सात। तो सात से भाग दोगे चौदह कट जाएगा, रिमाइंडर क्या बचेगा दो, और यहाँ से भी कट जाएगा चौदह है ना, तो रिमाइंडर क्या बचेगा दो। तो सर ये दो गुने दो डिवाइड बाय कितना हो जाएगा हमारा सात। और समझिएगा अब भाई क्या हो गया चार बटे सात का मतलब बताओ ना भाई, चार बटे सात का मतलब रिमाइंडर क्या बचेगा हमारा चार। कौन सा ऑप्शन है देख लीजिए एक बार। तो इतने भी खूबसूरत सवाल है जो मुझे लगता है आने वाले वक्त में डायरेक्ट ना डाल दे, तो आप यहाँ कर सकते हो सर रिमाइंडर हमारा क्या बच रहा चार। तो क्या किया दो पार्ट में समझिएगा, पहले पावर टू द पावर था तो उसका इसके टॉसेंट से भाग दे करके उसको और छोटा करके उसका रिमाइंडर चार निकाल करके चिपका दिए, ठीक है, और सेम प्रोसेस हमने लगा दिया, ठीक। तो ये काफी अच्छा सवाल है, इसको जरूर एक नोट्स में रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये है।
कब पूछा था देखिएगा, मंडी निरीक्षक के पेपर 2021 में हुआ था, वहां पर यह सवाल को पूछा गया था। मेरे हिसाब से बहुत ही आसान सवाल है, कुछ है ही नहीं। बोला एक बहुपद दिया एफ एक्स को जो है सो टू एक्स प्लस थ्री से भाग दिए, भाग दे तो शेषफल क्या होगा। हम बोले यार देखो जिस टर्म से तुम भाग दे रहे हो तो स्वाभाविक है, तो मतलब वो उस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता होगा, स्वाभाविक है भाई। तो अगर हम यहाँ पे टू एक्स प्लस थ्री से डिवाइड कर रहे हैं, ये सेटिस्फाई करेगा, मतलब इसका मान रखूंगा तो इक्वेशन को जीरो के बराबर कर देगा, है ना। तो जीरो जैसे रख दोगे तो यहाँ पे x बराबर क्या हो जाएगा बोलो, टू एक्स बराबर क्या होगा, माइनस का थ्री, और यहाँ से x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री बाई कितना, टू। तो फंक्शन में भी क्या करेगा, माइनस थ्री बाई टू ही लेकर के आएगा। तो कौन सा ऑप्शन है, minus three by two, D option है, देख लो, ये तो नॉर्मल सवाल है, ठीक। आइए इसके अलावा आपकी स्क्रीन पे एक और खूबसूरत सवाल है, कब पूछा था, सीजीपीएससी ARO दो है ना, एपीओ 2014 का सवाल है। मुझे लगता है देखो ये सब हम नाइन टेन में काफी सीख चुके थे, उसी को यहाँ पे इन्होंने क्या किया, पूछ लिया है। आइए बात करते हैं, ठीक। सवाल बोल रहा है कि देखिए सर इस इक्वेशन को आपको x माइनस टू से डिवाइड करना, ये क्या पूछा जाता है, भागफल पूछा है, क्वोशेंट पूछा है, शेषफल नहीं पूछा है। शेषफल रहता तो हम डायरेक्ट मान रख देते, सीधा ला देते। शेषफल पूछता तो हम x बराबर टू रख देते, तो सीधा सीधा आंसर आपका आ जाता। तो भाग यहाँ पे करना पड़ेगा, इसका कोई शॉर्ट ट्रिक मत ढूंढ लीजिएगा, ठीक है। एक्स माइनस टू से अगर डिवाइड करेंगे किसका, टू एक्स स्क्वायर प्लस का कितना, थ्री एक्स प्लस का वन, तो भाग दीजिए। तो सर यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे क्या है, एक्स है, तो इसको डेफिनेटली क्या लग लेंगे, टू एक्स से गुना कर दो इसको, टू एक्स से गुना करो क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा और माइनस क्या हो जाएगा, देखो टू से गुना कर दो क्या हो जाएगा, माइनस का फोर एक्स, ठीक है। तो घटा के देख लीजिए एक बार, ये माइनस करिए, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये कैंसिल हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा हमारा सेवन एक्स और ये प्लस क्या उतर जाएगा वन। अब मुझे बताइए यहाँ पर क्या एक्स है, यहाँ पे कितना सेवन एक्स, तो इसको क्या करोगे, अब यहाँ पे प्लस सात से इसको इंटू कर दो, प्लस सात से इंटू करो कितना हो जाएगा सात एक्स और माइनस का सात दूनी कितना हो जाएगा चौदह। फिर से घटाओगे माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, तो रिमाइंडर तो तुमको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, चौदह प्लस एक पंद्रह, और ये हमारा क्या मिल जाएगा भागफल, यानी क्या टू एक्स प्लस सेवन। कहाँ दिख रहा है आपको two x plus seven, B option है, देख लो। तो बहुत ज्यादा टफ नहीं है, क्लियर, बहुत आसान सवाल है, बहुत आसान है, क्लियर है। आइए अगला सवाल आपकी स्क्रीन में कुछ और खूबसूरत सवाल है, उसके बाद हम सेशन को क्या करेंगे, फिनिश करेंगे, ठीक। एक बहुत ही सवाल कितना बार पूछा गया, देखो SSC cgl 2003 का सवाल है। इस सवाल को फूड इंस्पेक्टर 2017 में रिपीट किया गया हूबहू डेटा के साथ, याद रखिए। और इसी को जो है सो ये फील्डमैन है ना, फॉरेस्ट गार्ड का जो 2021 में पेपर हुआ था, इसको हूबहू रिपीट किया है। मतलब सबसे पहले सवाल cgl ने शुरुआत किया था, याद रखिएगा। आपके जो जितने पेपर आपके हो रहे हैं अभी स्टेट लेवल के, उसमें जो क्वेश्चन रिपीट कर रहा है डेफिनेटली वो cgl का ही सवाल आमतौर पर रिपीट कर रहा है। तो हम इस पर बात जब करेंगे, बहुत ही खूबसूरत सा सवाल है, बहुत टफ नहीं बोल सकते आप। सर इस तरह के सवाल में हमारा अप्रोच क्या होगा, हम बोले बताओ क्या है, four to the power sixty one, ठीक है, plus four to the power sixty two plus four to the power sixty three plus four to the power sixty four. ध्यान सुनिएगा सर, इसमें हम four to the power sixty one common कर लो, हम बोले कॉमन कर लो, तो यहाँ पे क्या बचेगा वन, यहाँ पे बचेगा फोर का पावर वन, यहाँ पे क्या बचेगा सर फोर का पावर टू, और यहाँ पे बचेगा फोर का पावर कितना हमारा थ्री बचेगा। अब समझिए एक बात आराम से, Sir four to the power ये सिक्सटी वन है, हम बोले हाँ यहाँ पे देखिएगा सर ये वन प्लस फोर प्लस ये कितना हो जाएगा सोलह और ये प्लस कितना हो जाएगा चौंसठ, कितना हो जाएगा सोलह का चौंसठ, सोलह और ये कितना हो गया अस्सी, अस्सी और पाँच पचासी हो गया, ठीक है। मतलब फोर का पावर है ना सिक्सटी वन इंटू ये हो जाएगा हमारा पचासी। सर यहाँ तो कुछ ऑप्शन में दिख नहीं रहा, हम बोले कहाँ टेंशन ले रहे हो, रुक जाओ ना, रुक जाओ, दिखाते हैं आपको। फोर का पावर साठ कर सकते हैं क्या सर? यहाँ से एक चार बाहर कर लूं, एक चार का मतलब क्या दो गुने दो लिख दूं क्या? देखो एक जो चार को बाहर किया उसको दो गुने दो लिख दिए, समझिएगा, और इसको हम लिख देंगे पांच गुने कितना सत्रह। अब देखिएगा ऑप्शन में क्या कोई दिख रहा है क्या, एक पांच और एक दो को अलग कर लो तो क्या आपको मल्टीपल में दस दिख रहा है, देख लो यहाँ पे। तो फाइनली हम यहाँ पे कर सकते हैं सर दो का पावर कितना, चार का पावर साठ गुने ये दस और गुने ये दो से गुना कर दो कितना चौंतीस। तो अब देख लो दस कहाँ दिख रहा है आपको, मल्टीपल में दिख रहा है कि नहीं, हाँ दिख रहा है। तो अब देख सकते हैं सर कोई ना कोई उसका फैक्टर में वो टर्म आना चाहिए। तो अब देख लो बिल्कुल आ चुका है, वो दस आपके इसके फैक्टर में आ गया है। तो कई बार हो सके यहाँ तक सवाल करने के बाद आपको लगेगा सर यहाँ से नहीं हो रहा कुछ हमारा, क्योंकि ना पचासी है ना फोर का कुछ समथिंग दिख रहा है, तो एक बार आपको आगे जाकर के बात करना पड़ेगा जो दस जाके निकला, ठीक। उम्मीद करते हैं क्लियर रहा होगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइस ये रहा, देखिएगा इस तरह के सवाल में भी फिर वही सवाल है। कब है, आर आई दो हजार सोलह का जो पेपर आपका हुआ था वहीं पे यह सवाल पूछा गया है। बहुत ही खूबसूरत सवाल है मेरे हिसाब से। चलिए बात करते हैं। सवाल में कोई दम है नहीं, हालांकि ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। यहीं पे डायरेक्ट देख लो ना यार, दो गुने दो गुने कितना हो गया तीन, मतलब क्या हो गया आठ प्लस तीन गुने तीन कितना हो जाएगा बोलो सत्ताईस, है ना, तीन बार सत्ताईस तो क्या हो गया सत्रह, तो फाइनली क्या हो जाएगा सत्ताईस और आठ कितना हो जाएगा पैंतीस, तो मतलब पैंतीस का पावर कितना दिख रहा है आपको सत्रह। तो सर यहाँ पे इतना ही तो है सर, किससे ब्रेक होगा, हम बोले यार यार ही बताओ, यहाँ पे अगर पैंतीस को अलग करो, एक पैंतीस को बाहर करो सात गुने पांच मतलब एक पांच आ गया, ठीक है। अब देखो मान लो दो पैंतीस को पैंतीस गुने पैंतीस ही कर लोगे, मान लो सत्रह बार है लेकिन दो ही करोगे तब भी आपको देख लो एक पांच यहां से निकल जाएगा, एक पांच यहां से निकल जाएगा, मतलब पच्चीस तो यहां भी है, मतलब इससे ब्रेक हो जाएगा। आप अगर तीन बार निकालोगे तो एक सौ पच्चीस भी आ जाएगा, मतलब एक आंसर क्या है ये भी कटेगा, मतलब ऑप्शन डी मार लीजिएगा। क्लियर है, सब कटने वाला भाई, देख लो ना, अगर आप पैंतीस गुने पैंतीस करके देख लो एक बार आप तीन बार, तो सर तीन बार करेंगे तो क्या होगा, देखो यहाँ पे इसको सात गुने पांच करोगे, हम बोले हाँ, इसको भी सात गुने पांच करोगे क्या, हम बोले हाँ करेंगे ना, और इसको भी सात गुने क्या करेंगे हम लोग पांच। देखो एक पांच यहाँ पे निकला, एक पांच यहाँ पे, एक पांच यहाँ पे, जब तीन पांच अगर मल्टीपल में हो तो डेफिनेटली एक सौ पच्चीस तो लेकर के वो आएगा ही आएगा, और पावर तो कहाँ सत्रह है ना भाई, तो सबको क्या करेगा डिवाइड करेगा, मतलब ऑप्शन क्या मारेगा आप डी ऑप्शन, ठीक है, सबसे कट रहा है, डन। एक आसान सा सवाल, ठीक, अब ध्यान सुनिएगा, ये कॉन्सेप्ट काफी हेल्पफुल होगा आपके लिए, काफी हेल्पफुल कॉन्सेप्ट है, समझिएगा। ये ये चारों चीजें समझ लीजिए, a to the power n plus b to the power n अगर है तो याद रखिएगा किससे डिवाइड होगा, तो अगर ये पावर एन गाइज अगर ऑड नंबर है, ऑड नंबर है तो ये ए प्लस बी से डिवाइड होगा। अगर ये एन पावर इवन हो जाएगा गाइज, अगर इवन होगा तो ये किसी से डिवाइड नहीं होगा। याद रखिएगा क्या बोला हमने, power plus a to the power n plus, minus की बात नहीं कर रहा हूं, plus a to the power जो है सो n plus b to the power n, अगर प्लस है तो अगर ऑड है तो भाई ए प्लस वन से अगर इवन है तो डिवाइड ही नहीं होगा, ठीक। आइए अब माइनस की बात कर लें, a to the power n minus b to the power n, अगर ऐसा है तो सर अगर ये इवन नंबर है या ऑड है दोनों पे डिवाइड होगा, तो ऑड है तो किससे डिवाइड होगा, तो सर ये सीधे सीधे ए माइनस बी से डिवाइड होगा, ठीक है। और अगर गाइस याद रखिएगा, ठीक, और अगर ये इवन है तो ये ए प्लस बी से भी डिवाइड होगा और ए माइनस बी से भी होगा, जो बहुत कम बच्चे इसको समझ पाते हैं, ठीक है। तो चारों क्वेश्चन देखिए काफी सवाल बनी है, डिविजिबिलिटी में काफी सवाल बनी है गाइस। आइए बात कर लेते हैं फटाफट से, ये चारों बात थोड़ा सा ध्यान से रखिएगा दिमाग में। क्या सवाल देखिए, 49 का पावर देख लो किससे डिवाइड होगा, देखिए यहाँ पे आप 49, 49 का पावर 15 और प्लस गाइज 1 है तो किससे डिवाइड होगा, तो देखिएगा सर ये पावर 1 है तो कोई दिक्कत नहीं, 1 का पावर अपने मन से 15 चिपका दो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो सर ये पहला केस है, a to the power n plus b to the power n है ना, प्लस है तो सर वो ए प्लस वन से डिवाइड होगा, मतलब ये ए प्लस मतलब क्या, ए के जगह पे उनचास, बी के जगह पे वन, मतलब किससे होगा 50 से। देख लो कुछ नहीं करना, ये सब के लिए कुछ भी आपको ट्रिक जरूरत नहीं है, सीडीएस दो हज़ार ग्यारह का सवाल पूछा गया, ठीक है, आसानी सवाल कर ले जाओगे आप। चलिए अगला सवाल, SSC cgl 99 में एक सवाल पूछा था, मुझे लगता है सवाल देख के मार दोगे, वही सेम सवाल है कि नहीं, देखो अब समझिएगा, a to the power n और अब 49 का वन का पावर ही चाहो तो 15 चिपका सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, वन का पावर कुछ भी रख लो भाई चलेगा। तो sir a to the power n minus eight है ना, b to the power n, और ये क्या है पावर क्या ऑड है, मतलब किससे डिवाइड होगा सर, ये डिवाइड किससे होगा, ये 49 और माइनस वन से डिवाइड होगा, मतलब क्या होगा 48, ठीक है। 48 तो सर ऑप्शन में है ही नहीं, हम बोले क्या दिक्कत है, 8 है ना, 8 जो, जो 48 से कटेगा वो 8 से भी कटेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक। तो कई बार आप हूबहू नंबर ना ढूंढे, उसका कोई ना कोई फैक्टर यहाँ पे आपको नजर आ जाएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये है, RRB ntpc 2016 का पेपर में आया हुआ सवाल है, बहुत ही खूबसूरत सवाल है मेरे हिसाब से, ठीक है। आइए बात कर लेते हैं सर, सेम सवाल है क्या, वन है तो वन को भी चाहो सेवनटीन लिख दोगे, तो अब देखिएगा a to the power n minus b to the power n, n क्या है गाइस ऑड है, मतलब किससे डिवाइड होगा ये ए माइनस बी, मतलब उन्नीस माइनस वन मतलब आंसर अठारह होगा। देखिए और आंसर अठारह है कि नहीं है, नहीं तो उसका मल्टीपल खोजते हैं हम, ठीक है। चलिए आपके सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ये रहा, देख लीजिए एक बार फटाफट से, ठीक। आर एफ ओ का पेपर में पूछा सवाल है, देख लीजिएगा, अठारह में पूछा सवाल है, बहुत ही आसान सवाल है यार मेरे हिसाब से, बहुत खूबसूरत सवाल है। दो टू दी पावर कितना होगा, सोलह और माइनस क्या होगा, ये वन होगा, ठीक। तो बहुत सारे ऑप्शन में जैसे अगर हम बात करें इस पर डायरेक्ट हम बात करते तो two minus one one option में नहीं है, तो ऑप्शन नहीं है उसका मतलब तुम्हें अपना तरीका चेंज करना पड़ेगा थोड़ा सा। क्या हम यहाँ पे लिख सकते थे क्या इसको कि टू टू दी पावर समझिएगा ये आठ का होल स्क्वायर, ठीक है, और ये माइनस वन का भी क्या कर सकते हो, बिल्कुल होल स्क्वायर कर सकते हो। तो अब इसको यहाँ से क्या कर सकते हैं sir, two to the power eight plus one, ठीक है, और इसको ब्रेक कर सकते हैं टू टू पावर कितना एट, और ये क्या हो जाएगा माइनस वन। इसको फिर से ब्रेक कर लो एक बार आप, इसको छोड़ दो, इसको कुछ मत करना, प्लस वाला टर्म को ब्रेक नहीं कर सकते आप, लेकिन इस पे और भी काम कर सकते हैं। इसको हम टू टू पावर फोर कर सकते थे क्या, और इसका होल स्क्वायर और माइनस फिर से वन का क्या कर सकते थे, मतलब होल स्क्वायर, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
तो two to the power eight plus one, क्योंकि ऑप्शन के हिसाब से हमने अपनी तरीके में थोड़ा सा परिवर्तन किया है। तो सर ये क्या हो जाएगा, two to the power four plus one, और ये क्या हो जाएगा, two to the power four minus का वन होगा, ठीक। आप मुझे बताइएगा, तो ये होगा दो का पावर सोलह, सोलह में से वन गया, क्या हो जाएगा यहाँ से पंद्रह, यहाँ से क्या हो जाएगा इंटू दो का पावर कितना हो गया चार, सोलह प्लस मतलब एक सत्रह, सत्रह, और ये गुना जो भी रहेगा रहने दो, two to the power eight plus one इसको रहने दीजिए मल्टीप्लीकेशन में। देखो ऑप्शन में कोई सत्रह है, तो देखिए ऑप्शन आया कि नहीं सत्रह। तो कई बार क्या होता है गाइस, आप जो आंसर निकाल रहे हो वहां से नहीं मिलेगा तो आपको थोड़ा सा इसको चेंज करना पड़ेगा, क्लियर है। तो हमने चेंज करके दिखा दिया, ऑप्शन में आपको सेवनटीन यहाँ दिख रहा था, ठीक। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, स्टेनोग्राफर में पूछा दो हज़ार अठारह पेपर में, बहुत सिंपल सवाल है, बहुत ही आसान सवाल है। फिर वही काम करिए आप, five to the power six minus का वन। अब देखिए नीचे जो ऑप्शन आपका आना चाहिए वो है ही नहीं, तो आप क्या कर सकते हो, ठीक है ना, छह है ना चार है, मतलब आपको आगे बात करना पड़ेगा। क्या बात करेंगे, हम बोले कोई दिक्कत नहीं है, फाइव का समझिएगा सर, फाइव का क्यूब कर दो, हम बोले कर लो, फाइव का क्यूब का होल स्क्वायर माइनस, देखो ये वन का भी वही बात है, ये वन का क्यूब करो या होल स्क्वायर करो, यहाँ पे होल स्क्वायर होगा, सॉरी, ठीक है, यहाँ पे होल स्क्वायर कर लो, कोई नहीं फर्क पड़ता है। आइए तो सर यहाँ पे शायद इसको देखो, अब तुम लोग को लगता है सर इसको आप लोग क्यूब क्यों नहीं किया, हम बोले यार यार बात वही है, वन का पावर कुछ भी कर लो, बस वन ही रहना, इस पर उस पर ज्यादा बातें करना पसंद नहीं करते हम लोग, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा फाइव का क्यूब, ठीक है भाई, प्लस वन का भी क्यूब कर लो चाहो तो आप, ठीक है, यहाँ से क्यूब आपको हम डायरेक्ट नहीं लिखे थे, इंटू फाइव का क्यूब माइनस क्या हो जाएगा बोलो वन। तो सर ये हो जाएगा पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस प्लस एक एक सौ छब्बीस, और ये हो जाएगा हमारा पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस माइनस वन एक सौ चौबीस। तो कौन सा ऑप्शन है, तो सर एक सौ चौबीस तो नहीं, लेकिन इकतीस का मल्टीपल है, देख लो इसी का जो है सो फैक्टर होता है इकतीस गुना कितना चार, तो इकतीस टिक करके निकलो ना, क्या दिक्कत है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइस ये रहा, मंडल संयोजक 2018 पेपर पूछा गया था, तो मुझे लगता है सारा जितनी आसानी से मैं बता रहा हूं, एक ही कॉन्सेप्ट पे जितने सवाल आते हैं एक जगह रख दिया हूं, ये सवाल में कुछ दम ही नहीं है, हम क्या बोलूं आपको, देख लो a to the power n plus b to the power n, अब पावर अगर ऑड है तो मतलब पता है ए प्लस बी से क्या होगा कटेगा, तो ए प्लस बी का मतलब है ना, देखो यहाँ पे दो सौ सैंतीस और प्लस जोड़ दो कितना एक सौ तेरह, मतलब देख लो तीन सौ पचास, तीन सौ पचास, देख लो ऑप्शन कौन सा है बोलो, तीन सौ पचास है, पहला सेम सवाल है, देख लो कुछ है ही नहीं, वो कॉन्सेप्ट चारों याद रखिएगा। इस सवाल में क्या देख लीजिए, ए टू द पावर है ना n plus b to the power n, sir क्या पावर ऑड है तो कैसे कटेगा, देखो सीधा सीधा दो सौ इकतीस प्लस एक सौ दो, दोनों को एक बार जोड़ लो, इसी से कटेगा भाई, तो कितना होगा तीन सौ तैंतीस, कौन सा ऑप्शन है देख लो तीन सौ तैंतीस, सीधा सीधा डिवाइड करो, यानी कि बड़ा टर्म है तो देख लो, बताइए दो दो सेकंड का आंसर है, दो दो सेकंड में, ठीक। आइए देख लेते हैं एक और खूबसूरत सवाल है, मेरे हिसाब से काफी आसान सा सवाल है, इसको अगर आप कर ले जाएंगे तो अच्छा लगेगा। देखिएगा three to power forty one done, eleven का पावर एटी टू। अब मुझे बताइएगा पावर अलग अलग है, हम बोले ना पावर सेम सेम होगा, हम बोले सेम कैसे करेंगे, हम बोले दिखाता हूँ ना, क्या यहाँ से ग्यारह का स्क्वायर का पावर फोर्टी क्या कर लो, बोलो फोर्टी वन कर लो, हम बोले कर लो। अब देखो three to power forty one plus ग्यारह का स्क्वायर का मतलब एक सौ इक्कीस का पावर कितना हो गया, बोलो फोर्टी वन। इसका मतलब अब देखो सेम टर्म आ गया कि नहीं, देखो a to the power n plus b to the power n, तो सर ये तो भाई पावर ऑड है, तो किससे कटेगा, ए प्लस बी से, मतलब तीन प्लस बोलो एक सौ इक्कीस, तो सर ये हो जाएगा एक सौ कितना चौबीस, और एक सौ चौबीस आपको यहाँ पे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, एक सौ चौबीस नहीं लिख उसका फैक्टर यहाँ पे दिख रहा है थर्टी वन, तो थर्टी वन टिक करके आ जाओ, क्लियर है। अब देख पा रहे हैं बहुत ही खूबसूरत सारे सवाल हैं गाइस। अब पार्ट टू में जब लेके आऊंगा तो पार्ट टू में तो इससे हाई लेवल की बात करेंगे, कुछ लैंग्वेज की बात करेंगे, कुछ डिफरेंट टाइप के सवाल बात करेंगे, क्योंकि आप भाई कम पढ़ के चले जाते हो, दिक्कत वही है ना। अब जहां भी कोई कोचिंग वगैरह कर लेते हो आप बहुत कम पढ़ के जाते हो, मैं बता दूं। और आप अगर बीस हजार भी कहीं फी दे रहे हो ना तो गाइस इतना डिटेल और इतनी इसका आधा भी कंटेंट नहीं देगा, मैं गारंटी ले रहा हूं, ठीक है, इसका आधा भी कंटेंट वो नहीं देगा, अब जान लो। ये कोई फ्री मत समझिएगा, क्लियर है। ये कंपटीशन कम्युनिटी की चली गाइस है ना, इस इनिशिएटिव है जो उन्होंने लिया जा रहा है। वो गरीब बच्चे जो गांव में रह रहे हैं गाइस, वो एफर्ट नहीं कर पा रहे हैं, वो भी जाकर क्या कर सकते हैं, सपने को पूरा करके ऑफिसर बन सकते हैं। इस पर इसका मकसद ये है। देखिए अब कुछ सवाल मैं आपको फैक्टोरियल्स उठा लिया हूं जो बहुत ही आसान सवाल है, बच्चों को लगता है सर काफी टफ है, बोले ना एक फैक्टोरियल दो फैक्टोरियल से सौ फैक्टोरियल को अगर जोड़ लोगे और छह से भाग दोगे तो क्या होगा। हम बोले बहुत ही आसान सवाल है यार ये तो। देखो यहाँ पे एक फैक्टोरियल प्लस दो फैक्टोरियल प्लस तीन फैक्टोरियल प्लस चार फैक्टोरियल, और ऐसे करते करते कहां तक गया, सौ फैक्टोरियल तक। डरिएगा मत, ये सवाल का लेवल थोड़ा अच्छा, लेकिन कोई दम नहीं है सवाल में, ठीक। हम बोले फैक्टोरियल का मतलब तो बता चुके, पिछले वीडियो में बता दिए थे आपको हम डे वन में ही। हम बोले ठीक है, हम बोले यार देखो कौन सा ऐसा फैक्टोरियल है जो छह से कटना शुरू हो जाएगा, पाला बताओगे। देखिए ध्यान से सर ये नहीं कटेगा सर, चार फैक्टोरियल में क्या है कि चार फैक्टोरियल को अगर ब्रेक करो क्या होगा, चार का फैक्टोरियल का मतलब चौबीस, मतलब छह से कट जाएगा, ठीक। पांच फैक्टोरियल का मतलब एक सौ बीस, सर छह से कट जाएगा, मतलब चार के बाद जितने फैक्टोरियल है ना सब क्या होगा, चार से कटेगा। मतलब इससे पे हमारा रिमाइंडर क्या होगा, जीरो, कोई मतलब नहीं, रिमाइंडर सब जीरो देगा। तो इस पे हमारा सवाल डिपेंड नहीं कर रहा है। तो हमारा सवाल किस पे डिपेंड करेगा, देखो एक फैक्टोरियल का मतलब एक, दो फैक्टोरियल का मतलब दो, तीन फैक्टोरियल का मतलब छह, और डिवाइड किससे करोगे छह से। तो सर यहाँ से क्या हो जाएगा, देखो छह और कितना हो गया दो, आठ प्लस एक नौ, नौ को अगर छह से डिवाइड करेंगे सर हमारा रिमाइंडर कितना हो जाएगा, बोलो थ्री। तो अब देख पा रहे हैं सर उन टर्म को आपको क्या करना है, अवॉइड करना है जो कि छह से कटेगी। तो फैक्टोरियल में आप देख लो ना, चार चार फैक्टोरियल्स के बाद सारे टर्म जो है छह से कटेंगे, तो उसके बाद हमारा उस पर आंसर डिपेंड नहीं कर रहा था, हमारे तीन टर्म पे ही फाइनली आंसर डिपेंड कर रहा था, ठीक है। तो अब आंसर कौन सा टिक करेंगे, ए। अब देखिए एक दो सवाल है, बाकी सेशन को हम फिनिश करना चाहेंगे, क्लियर है गाइस। चलिए एक और खूबसूरत सवाल है, देख लीजिएगा, काफी आसान सवाल है, इसको भी छह से डिवाइड कर रहे हैं, समझिएगा। Ten to the power guys one plus ten to the power कितना है टू प्लस, समझिएगा ऐसे करते करते यहाँ पे हमारा ten to the power hundred चला गया, और डिवाइड हम किससे कर रहे हैं गाइस, छह से। बहुत ही खूबसूरत सवाल।
अब बोलिएगा अगर टेन को छह से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, चार। मतलब हर एक टर्म को अगर अलग अलग डिवाइड करोगे तो सवाल छोटा हो जाएगा। दस के जगह पर क्या कर सकता है, चार कर सकते हैं, छह से डिवाइड कर रिमाइंडर चार। मतलब सवाल को ऐसा बोल सकते हो सर, फोर का पावर वन, फोर का पावर टू, और ऐसे करते करते हमारा क्या हो जाएगा, four to the power hundred तक चले जाएंगे गाइज। और डिवाइड हम किससे करेंगे, छह से। अब मुझे बताइए एक बात हम बोले थे, four to the power anything divide by six remainder क्या देगी, चार देगी। तो हर एक टर्म हमको देगी चार, और ऐसे ऐसे सौ टर्म है, देखो एक से लेकर सौ तक गया है, तो यहाँ पे चार प्लस चार हर एक टर्म रिमाइंडर चार देगा, याद रखिएगा। और ऐसे ऐसे कहां तक जाएगा ये, है ना, सौ चार गया कि हंड्रेड टाइम्स गया, हंड्रेड टाइम्स लिख दे रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो सर और डिवाइड किससे करोगे आप, बोलो छह। तो यार चार गुने चार प्लस चार प्लस सौ बार करोगे चार सौ आने वाला है, कितना आएगा चार सौ। और चार सौ को आप फिर से छह से डिवाइड करो तो रिमाइंडर कितना देगा, चार। तो आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत सवाल था, रिमाइंडर चार, कौन सा ऑप्शन है आपका, सी। तो काफी अच्छा सवाल है यार ये सब। ये आखिरी सेशन में रखा था, एक और सवाल है गाइस, इसके बाद हम सेशन को फिनिश करेंगे और पार्ट टू के साथ हम लोग मुलाकात करेंगे। देखो ये कितनी खूबसूरत सा लेवल है, डरिएगा मत लेकिन, क्योंकि जब सवाल टफ है उसको दो लाइनें बता रहा हूं, इसका मतलब सवाल आसान है, आपको अप्रोच सीखने की जरूरत है। कोई भी सवाल को आप ये नहीं बोल सकते सर बहुत टफ है, हमने दो लाइन में बनाया है आपको। सर छह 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 ऐसे करके एक सौ चौंतीस बार है, देख लो, है ना, एक सौ चौंतीस टाइम है। और इसको डिवाइड किससे किया गया गाइस बताओगे क्या सर, ये क्या डिवाइड तेरह से किया गया है। एक बात मैं आपको बता दूं क्या, अब छह छह करके लिखो एक बार, आप छह छह करके एक बार लिख के देखो आप। अब छह छह करके लिखोगे ना तो छह छह करके जब लिखोगे, जो छह छह टर्म का जो पेयर बनेगा ना वो पूरा पूरा तेरह से कट जा रहा है, देख लो। छह को आप छह बार लिख कर देखो, तेरह से भाग देखो तो पूरा पूरा क्या होगा, कट जाएगा पूरा के देख लो, भाग देके देख लो आप। तो हर छह छह टर्म का पेयर बना लो, यहां से रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो। मतलब एक सौ चौंतीस जो टर्म है ना उसमें छह छह का पेयर लगा लो तो कितना छह बच रहा है। तो गाइज अगर मुझे बताइएगा, अगर हम बात करें तो एक सौ चौंतीस को भाग देके एक बार देख लो, तो एक सौ चौंतीस को छह से भाग देके देख लो, छह दूनी बारह है ना, चौदह, छह दूनी बारह, मतलब दो इससे टर्म है जो बचेगा। पूरे को डिवाइड करो गाइस तो भाई छह छह का पेयर लग करके एक सौ चौंतीस में एक सौ बत्तीस टर्म तो करके रिमाइंडर जीरो देगा, और पूरे से मात्र दो ही टर्म बचेगा, लास्ट का छह छह। और ये तेरह से डिवाइड करो, तेरह पच्चीस पैंसठ गाइस, और यहाँ से रिमाइंडर क्या हो गया, वन हो गया, देख पा लो आप। तो आपका रिमाइंडर कौन सा आंसर वन आएगा, ठीक है। तो गाइज ये रहा पूरा कंप्लीट सेशन जो कि पार्ट वन था गाइज। पार्ट टू में मुलाकात करते हैं कुछ लैंग्वेज वाले सवाल में और कुछ और भी खूबसूरत सवालों के साथ, क्लियर है। तो गाइज आज के सेशन में यहीं पर रुकता हूँ। जय हिंद, जय भारत गाइज, क्लियर है, चलिए।